हाँ जी, गुड इवनिंग सर, काफ़ी दिनों बाद आ रहा है। आप थ्योरी बोल रहे थे कि आप जल्दी अपलोड करेंगे। हाँ जी, टाइम लग गया थोड़ा सा, पर ठीक, अब अपलोड तो हो ही गया है वीडियो, तो टेंशन वाली बात नहीं। आप जितना भी मुझे डांटोगे तो कोई फ़र्क, अब क्या कर सकते हैं। तो टोटल मिलाकर सर थ्योरी कितने चैप्टर्स का आप अपलोड कर रहे हो, तो आज देखा जाए मेन जो हमारे चैप्टर्स में उसकी बात कर लेता हूँ। जल्दी जल्दी से काम करेंगे, मैं आपका टाइम ख़राब नहीं करूँगा, बहुत ही कम समय बचा हुआ है। तो जो थ्योरी टॉपिक्स रहेंगे हमारे, वो एक तो फर्स्ट रहेगा हमारा सिक्योरिटाइजेशन, ठीक है, दूसरा रिस्क मैनेजमेंट, स्टार्टअप फाइनेंस और फाइनेंशियल पॉलिसी एंड स्ट्रेटजी। मतलब आपका फर्स्ट चैप्टर होगा। मैं नहीं जानता आपका फर्स्ट चैप्टर ये है, सेकंड कौन सा रिस्क मैनेजमेंट होगा, कोई बात नहीं। जो थ्योरी के चार चैप्टर्स है वो मैं सारे के सारे कवर करूंगा। It means new syllabus में जितना भी थ्योरी आया है, एक दो क्वेश्चन को अगर छोड़ दिया जाए, जितने भी क्वेश्चंस आए हैं इन्हीं चार चैप्टर्स से आए हैं, तो इन्हीं चार चैप्टर्स का हमें रिवीजन करना जरूरी है। कुछ बच्चों का ये कहना पड़ा कि सर एक चैप्टर और है जिसका थ्योरी आप प्लीज करवा दीजिए, थोड़ी सी टेक्निकल चीजें यूज हो रही है और उसका नाम है सिक्योरिटी एनालिसिस में टेक्निकल एनालिसिस की बात हो रही है, जिसमें डाउ थ्योरी है, एलियट वेव थ्योरी है, बहुत सारा थ्योरी है, रैंडम वॉक थ्योरी है। तो ये तो ये भी करवाऊंगा। हालांकि इस चैप्टर से आज तक न्यू सिलेबस में कोई क्वेश्चन नहीं आया है, तो ये मेरे लिए उतना रेलिवेंट नहीं है, मैं इसको सेपरेट करवा दूंगा। लेकिन अभी जो बात है एग्जाम की तैयारी के लिए, हमारे लिए चार चैप्टर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सर आप समझाओगे कि बेटे मैं समझाऊंगा नहीं, मैं रटवाऊंगा। हालांकि ये मेरे टीचिंग का पार्ट नहीं है रटवाना, पर अभी तो मुझे आपको पास करवाना है और 20 नंबर का थ्योरी आता है, तो सर हमको करना है। यस, ये चार चैप्टर को बिल्कुल बहुत अच्छे से करके जाना। मैं आपको चार्ट्स प्रोवाइड करूंगा, चार्ट्स जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल गए होंगे, पहले उसका प्रिंट आउट ले लेना, फिर इन लेक्चर्स को देखना तो ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। अब यार आ, मैंने जो पेपर्स आए हैं मेरे पास, क्वेश्चन पेपर, समझना ध्यान से, जो आंसर शीट है, आंसर शीट बच्चों ने बुलवाया और बोला सर देखो हमारा क्या प्रेजेंटेशन था और हमें नंबर। मैंने खास बात ये देखा कि थ्योरी जो है ना उसका हेडिंग हेडिंग लिख रहे हैं ना तो भी नंबर मिल रहा है। बच्चों को मैं हेडिंग हेडिंग्स रटवा सकता हूँ, पर उसके अंदर क्या लिखना है तो मैं कहता हूँ वो तो आप मन से लिख सकते हो ना यार। कुछ बच्चे कहते हैं सर हमको मन से क्या लिखना है ये भी नहीं आता, तो उसके लिए मैंने कीवर्ड्स बना रखे, मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते समझाऊंगा, ठीक है, आपको बताऊंगा सारी चीज़ें। कुछ बच्चों का ये भी कहना है सर टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन भाई अगली क्लास में प्रोवाइड करवा दूंगा सिक्योरिटी एनालिसिस में। अभी अभी इसके अलावा कोई बात नहीं होगी, अभी बात सिर्फ थ्योरी की होगी। तो पहला चैप्टर करने जा रहे हैं, पहला चैप्टर है सिक्योरिटाइजेशन।
आ, एक स, आ, जो जो लोग सोच रहे हैं कि बिल्कुल फास्ट होगा, यस, जिन लोगों को थोड़ी डिटेल में समझना है सिक्योरिटाइजेशन क्या है या इन चैप्टर्स को डिटेल में समझना है, वो डिस्क्रिप्शन में जाएगी, मेरे थ्योरी के लेक्चर डिटेल में ऑलरेडी डले हुए हैं, ठीक है। मैं जल्दी जल्दी चलूंगा। सिक्योरिटाइजेशन पहला चैप्टर, ये लो भाई, जल्दी जल्दी बात करें। यस, क्या है सिक्योरिटाइजेशन? सिक्योरिटाइजेशन में होता क्या है जनरली, मैं फटाफट से कर रहा हूँ। जनरली ऐसी बैंक्स, बैंक्स ही है, बैंक्स जो होम लोन देती है, व्हीकल लोन देती है, बड़े बड़े लोन देती है, किसको? पब्लिक को। It means जितना भी उनका पैसा है वो लोन के रूप में पब्लिक को दे दिया, और पब्लिक से जो पैसा आने वाला है वो तुरंत नहीं आएगा। किसी ने 10 साल के लिए लोन ले रखा होगा, किसी ने 15 साल के लिए, किसी ने 20 साल के लिए, तो वो जो लोन हमने जो पैसा लगाया है उसको हमें इंस्टॉलमेंट मिलेगा। लेकिन यार हमारा पैसा तो एक साथ फंस गया, अब पैसे कहाँ से लाए? हमें तो हमारा तो काम ही है लोन देना, अब पैसे कहाँ से लाए? तो पहला क्वेश्चन है कि यार बैंक्स आपका जो काम है वो है लोन प्रोवाइड करना, तो वो जो लोन प्रोवाइड कर दिया आपने और लोन प्रोवाइड करना, तो कहाँ से आएंगे पैसे? एक तरीका है कि आप ट्रेडिशनल फाइनेंस पे जाए, आप किसी और से उधार लो, किसी और से कम रेट में उधार लेते और ज़्यादा रेट में लोन के रूप में दे देते पब्लिक को, बिल्कुल सही। किसी और से उधार लेने से प्रॉब्लम क्या है पता है आपको? हाँ सर, प्रॉब्लम है कि डेट जो है वो बढ़ जाएगा, डेट बढ़ेगा, और डेट बढ़ने से क्या रिस्क बढ़ेगा? यस, मेरी कंपनी है, मेरी बैंक है, मैं लोगों को लोन दे रहा हूं, ठीक है, लेकिन भाई डेट भी तो बढ़ रहा है। अगर मैं लोगों कहीं और से पैसा उधार लेता हूं तो डेट बढ़ेगा, डेट बढ़ेगा तो रिस्क बढ़ेगा, और रिस्क बढ़ेगा तो शेयर होल्डर जो मुझ में पैसा लगाएगी वो ज़्यादा रिटर्न चाहेंगे, और जो नया डेट मैं इश्यू करूंगा वो भी कहेंगे कि भैया बड़ा रिस्क है सर, हमें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा चाहिए, तभी हम आपको पैसे उधार देंगे। डेट बढ़ने से भाई बड़ी सारी समस्याएं हैं, ये प्रॉब्लम है मेन। इसलिए समस्या यही है कि हमने जो पब्लिक को लोन दिया है, हमने जो पब्लिक को लोन दिया है उसके लिए हमें जब पैसों, वो तो पैसा फंसा, उसके लिए पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करें? डेट से कर नहीं सकते, तो फिर कहाँ से करेंगे? एक ही तरीका बचा। अब देखो वो तरीका क्या, ये कौन है? ये पब्लिक, जिसको हम क्या नाम देते हैं, ऑब्लिगर्स या ऑब्लाइगर्स, जो बोलना है बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑब्लाइगर। और ये है बैंक, इसका नाम क्या है? ओरिजिनेटर्स, ठीक। ओरिजिनेटर्स ने किसको लोन दे के रखा है? पब्लिक को। इनसे पैसा आना, पर किस्तों में पैसा आना, ठीक।
तो अब ओरिजिनेटर्स पैसों का अरेंजमेंट कैसे करे? तो ओरिजिनेटर्स क्या करेगा, बैंक काम क्या करेगा? बैंक कहेगा यार मुझे तो पैसे मिलने हैं, बड़े सारे पैसे मिलने हैं, किससे? ऑब्लिगर्स से। तो ये जो लोन्स एंड एडवांसेस है ये ओरिजिनेटर्स के लिए एसेट्स है, और इन एसेट्स को सामने एक पर्सन है, उसको बोलता है सुनो ये लोन्स एंड एडवांसेस आप ले लीजिए मुझसे और बदले में मुझे पैसे दे दीजिए आज ही। और ये जो ये जो है ना, क्या नाम है इनका, ऑब्लाइगर्स, ये जो पैसा देंगे, ये जो जिन्होंने मुझसे लोन लिया, ये जो पैसा देंगे ये आप ही को दे देंगे, ठीक है। थोड़ा कम भी पैसा दोगे तो चलेगा। फिर से बात समझना है, मेरे पास लोन्स है इनका, ये मेरे लिए एसेट है ना, इनसे जो पैसा आने वाला, उन लोन्स को मैं लोन्स एंड एडवांसेस को ट्रांसफर कर रहा हूँ। मेरी एसेट में किसको ट्रांसफर कर रहा हूँ? किसी और को। उसका नाम क्या है? Special purpose vehicle. Special purpose vehicle. मैंने एसेट ट्रांसफर कर दिया और बदले में मैंने पैसे ले लिए, ठीक। अब मैं हूं स्पेशल पर्पस व्हीकल, मैंने पैसे दे दिए किसको? ओरिजिनल। पर मेरे पास पैसे कहां से आएंगे? फिर से ध्यान से समझना बेटे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। ओरिजिनेटर से मैंने लोन्स एंड एडवांसेस लिए और इनको मुझे पैसे देना, पर मेरे पास पैसे कहां से आएंगे? मैं हूं स्पेशल पर्पस व्हीकल, मेरे पास पैसे कहां से आएंगे? तो मैं क्या करूंगा, मैं पब्लिक से बोलूंगा सुनो पब्लिक, पब्लिक सुनिए, मेरे पास बहुत सारा पैसा आने वाला है। कौन सा? जो हम इन्होंने ना लोन्स एंड एडवांसेस पब्लिक को, दूसरी वाली पब्लिक है ना, उनको जो बांट के रखा है उनसे मुझे ईएमआई आएगा, बहुत सारा पैसा आने वाला, फ्यूचर में आने वाला। तो क्या, और वो किसके बदले में? बोले ये इन एसेट्स के बदले में। तो क्या आप इसके बदले में, इसके लिए मुझे आज पैसे दे सकते हो? सुनना ध्यान से, आप मुझे, मैं पब्लिक से बोल रहा हूँ, आप मुझे पैसे दीजिए और ये पैसे मैं किसको? ओरिजिनेटर्स को दे देता हूँ, ठीक है। पब्लिक ने कहा ठीक है, और बोले इन लोगों से जो ईएमआई के रूप में आएगा मैं आपको बांट दूंगा। क्या इन्वेस्टर्स आप लोग एग्री हो? यस। आपको टेंशन वाली बात नहीं है, पैसा मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि हमारे पास क्या एसेट्स, और बदले में मैं आपको इसके बदले में सिक्योरिटीज इश्यू कर देता हूं। इन्वेस्टर्स को मैं करूंगा सिक्योरिटी इश्यू, उनसे आएगा पैसा, वो पैसा मैं किसको दे दूंगा? ओरिजिनेटर्स को। यही सारा प्रोसेस है, मैं ज़्यादा डिटेल में जा रहा हूँ, ज़रूरत ही नहीं है। तो देखा जाए सीधी सी बात, क्या काम क्या हो रहा है, ओरिजिनेटर्स अपने एसेट्स, लोन्स एंड एडवांसेस किसको ट्रांसफर करेगा? स्पेशल पर्पस व्हीकल को। और स्पेशल पर्पस व्हीकल इसके बदले में क्या इश्यू करेगा? सिक्योरिटीज इश्यू कर देगा। और इस सिक्योरिटी इश्यू करने पे इन्वेस्टर्स से क्या मिलेगा? कैश। और ये कैश किसको मिल जाएगा? ओरिजिनेटर्स को। That's it, simple process. यहां तक बात समझ में आ गई?
फ्यूचर में जो ऑब्लाइगर्स है, ये जो पैसा देगा वो किसको मिल जाएगा, ये इन्वेस्टर्स को मिल जाएगा, बात खत्म हो जाएगी, ठीक है, स्पेशल पर्पस व्हीकल के थ्रू। अब जल्दी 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 जल्दी, क्योंकि इसमें बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें अभी मैंने बताया नहीं, मुझे बताना पड़ेगा तभी बात होगी। अब सुनना ध्यान से, क्या सुनोगे आप, बिल्कुल बारीकियों से बात कर रहा हूँ हर चीज़ की। पहली बात, जब ओरिजिनेटर्स ने, ओरिजिनेटर्स ने ऑब्लाइगर्स को लोन दिया होगा तो एक थोड़ी ना, बहुत सारे लोग हैं, तो किसी को होम लोन दिया होगा दस साल के लिए, किसी को एसेट लोन दिया होगा, व्हीकल लोन दिया होगा, इस तरह से बड़े सारे लोन हैं। तो यहाँ काम क्या होगा, इन सारे जो लोन्स हैं, ठीक, इनका एक बंडल बनाया जाएगा, बंडल। अच्छा, और इनका बंडल दस साल वाले लोन, पाँच साल वाले लोन, इन सबका बंडल्स बना दिया गया, बंडल्स। और वो किसको ट्रांसफर कर दिया गया, स्पेशल पर्पस व्हीकल को। बोले ये लो भाई, ये हमारे एक से दस साल के लिए, दस साल बाद पैसे लेना, एक से पाँच साल बाद, मुझे उससे मतलब, मैंने सबको इकट्ठा कर लिया, बंडलिंग, और मैंने किसको ट्रांसफर कर दिया, स्पेशल पर्पस व्हीकल को। और स्पेशल पर्पस व्हीकल बोलता है इन्वेस्टर्स आप चिंता ना करो, इसके बदले में इन्होंने छोटे छोटे सिक्योरिटी इश्यू कर दी किसको, इन्वेस्टर्स को। और इन्वेस्टर आपको पैसे मिलेंगे, और किससे मिलेंगे, इससे मिलेगी कि इससे बोले चिंता नहीं है, डाइवर्सिफिकेशन है, ये भी डुबाएगा तो भी आपको पैसे मिलेंगे, ये भी डुबा लेगा तो भी आपको पैसे मिलेंगे, आपको पैसे मिलने ही मिलने हैं, क्योंकि आपको जो शेयर्स इश्यू हुआ है उसके जो पैसे आने वाले हैं वो इससे भी, इससे भी, इससे भी, सबसे आने वाले हैं। अनबंडलिंग, पहले मैंने बंडल बनाया फिर उसको अनबंडलिंग कर दिया, ठीक है, बंडलिंग एंड अनबंडलिंग आएगा शब्द, ठीक है सर, यहां तक भी बात समझ में आ गई, ठीक है सर। इसको और क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं off balance sheet item. Sir मतलब ऑफ बैलेंस शीट आइटम का मतलब ये सुना ध्यान से, अगर मुझे पैसों की जरूरत है, लोन्स मैंने दिया, हाँ, जो लोन्स दिया है उस लोन के बदले में मैं अगर पैसों का अरेंजमेंट करना है, अगर मैं डेट से पैसों का अरेंजमेंट कर दूं तो कैश और बैंक दोनों चीजें आ जाएगी, इसको बोलते हैं ऑन बैलेंस शीट। डेट भी आ जाएगा, कैश भी। या मैं डेट का अरेंजमेंट ही नहीं कर रहा हूँ, लोन्स एंड एडवांसेस को कन्वर्ट कर दिया मैंने कैश में, this is off balance sheet item. बाकी मैंने डिटेल में समझाया आपको। सर एग्जाम में क्या क्या आ सकता काम करे, चलो वन बाई वन डिस्कशन कर रहा हूँ, अभी हल्का हल्का इसमें थोड़ी बहुत बातें और करनी है, वो आराम से हो जाएगी। तो पहला क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, Participant in securitisation. Securitisation में कितनी पार्टीज होती है, कितने लोग होते हैं, डिस्कस कर ले। तो अगर मैं कहूं, मैं दो बातों में बात करूंगा सर, दो, दो भागों में इन पार्टीज को बांट दूंगा। एक होगा प्राइमरी पार्टिसिपेंट और दूसरा होगा सेकेंडरी पार्टिसिपेंट। प्राइमरी पार्टिसिपेंट में कौन-कौन हो गया? ओरिजिनेटर्स हो गया, स्पेशल पर्पस व्हीकल हो गया और इन्वेस्टर्स हो गया। ठीक, ये तीन लोग प्राइमरी पार्टिसिपेंट हैं, ओरिजिनेटर्स, स्पेशल पर्पस व्हीकल और इन्वेस्टर। और सेकेंडरी पार्टिसिपेंट में कौन-कौन आ सकता है? ऑब्लिगर्स, जिसको हमने लोन दिया है, ठीक, ऑब्लिगर्स। पर दिक्कत ये होता है, ये जो लोन दिया गया है, क्या ये पक्का पक्का पैसे वापस कर देंगे? भाई होम लोन तो बहुत सारे हैं, क्या ये लोग पैसे वापस करेंगे? तो क्या इनका रेटिंग भी देखना चाहिए? यस, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की जरूरत पड़ेगी। It means ऑब्लिगर्स तो है, इसके अलावा रेटिंग एजेंसी भी चाहिए ताकि वो ढूंढ कर दिखा दे कि हाँ जी ये पैसे देने लायक है, इन्हें थ्री स्टार है, वो समझदार हो आप लोग, रेटिंग एजेंसी की जरूरत पड़ती। दूसरा, क्योंकि इन्वेस्टर्स यहाँ बीच में इन्वॉल्व है तो इनको सही टाइम पर पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसके लिए हमें और किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी ट्रस्ट की। बिना ट्रस्ट के काम नहीं होगा। अच्छा सर, ट्रस्टी भी लगेगा, यस। उसके अलावा भाई स्पेशल पर्पस व्हीकल हो गया, ऑब्लिगर्स हो गया, ओरिजिनेटर्स हो गया, इन लोगों को कैसे मिलेंगे आपस में, तो इनको डील करवाने के लिए एक पर्सन की जरूरत पड़ेगी जिसको बोलते हैं स्ट्रक्चरर, ठीक है। और इसके अलावा ये लोग, अब सुनना ध्यान से सर, इनका पता नहीं ये पैसे देंगे कि नहीं देंगे, ये लोग कह रहे काश कोई और हमें श्योरिटी दे दे कि हाँ जी ये पैसे देंगे, तो श्योरिटी देने के लिए भी कोई होता है और जिसका नाम क्या होता है, क्रेडिट इन्हेंसर। कि बोलते हैं यार मेरी भी गारंटी है, अगर ये पैसे देंगे देंगे पक्का, मेरी गारंटी है, चाहो तो ये भी कोलेट्रल दे सकता है। खैर कितनी पार्टी है? दो, जल्दी जल्दी करते हैं। फर्स्ट प्राइमरी पार्टिसिपेंट, उसमें कौन-कौन आ सकता है? सर प्राइमरी पार्टिसिपेंट में तीन लोग, कौन-कौन? सर ओरिजिनेटर्स, और इसके अलावा स्पेशल पर्पस व्हीकल, इसके अलावा सर इन्वेस्टर्स, बिल्कुल सही। और सेकेंडरी पार्टिसिपेंट में ऑब्लाइगर्स, ठीक है सर। सर इसके अलावा कौन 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 होगा? आ, सर इसके अलावा और होता कि ट्रस्टी लगेगा sir, yes trustee. Sir rating agency लगेगा, यस रेटिंग एजेंसी। स्ट्रक्चरर लगेगा जो डील करवाता है, यस। और एक क्रेडिट एनहेंसर। और एक पर्सन होता है जिसका नाम होता है receiving and paying agent, receiving and paying agent. यहां से जो ईएमआई आएगा इसको ये कलेक्ट करेगा और ट्रांसफर करेगा इन्वेस्टर्स को, इसको बोलते हैं रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट।
हालांकि ये काम ओरिजिनेटर्स भी कर सकता है, कोई बात नहीं है, पर ठीक है। तो चलो डिस्कस करें। तो प्राइमरी पहला टोटल मिलाकर मुझे छह टॉपिक करवाना। पहला टॉपिक है पार्टिसिपेंट इन सिक्योरिटाइजेशन, जिसमें ओरिजिनेटर्स है जो सेल करता है। ये बेटे देखो मेरी बात समझ, ये है हेडिंग। अगर मैं हेडिंग्स हेडिंग्स भी कर देता हूं तो मुझे ऐसा लगता है अंदर की चीजें हम लिख लेंगे, लेकिन कुछ बच्चों का ये कहना सर अंदर की चीजें भी हम कैसे लिखेंगे, हमें थोड़े कीवर्ड्स तो चाहिए। तो चलो कीवर्ड्स। तो ओरिजिनेटर्स क्या करता है, एसेट्स को बेचता है, पैसा कलेक्ट करता है। एसेट्स को बेचा एसपीवी को और पैसा आ गया, ठीक है। स्पेशल पर्पस व्हीकल क्या करेगा भैया, पेमेंट करेगा ओरिजिनेटर को और सिक्योरिटीज इश्यू करेगा, सिंपल है। और इन्वेस्टर क्या करेगा, सिक्योरिटीज पेपर को बाय करेगा, सिंपल था ये। सेकेंडरी पार्टिसिपेंट में ये सुनो, ये जो शब्द लिखे हैं सबकी सब स्टडी मटेरियल के, मेरे मन का कोई एग्जाम्पल नहीं है, तो भाई साहब ये करना करना है आपको। सर ऑब्लाइगर्स से ये काम क्या करेगा भाई, ये जो पैसे देने हैं फर्म को, ठीक है। रेटिंग एजेंसी क्या करेगी, असेस करेगी, ठीक है। Receiving and payment paying agent क्या करेगा, कलेक्ट करेगा पेमेंट किससे, ऑब्लाइगर्स से, और किसको पेमेंट, एसपीवी को पास कर देंगे, इन्वेस्टर को पास कर देंगे। ट्रस्टी क्या करेगा, इन्वेस्टर को देख रेख करेगा। क्रेडिट इन्हेंसर क्या करेगा, वो एडिशनल फॉर्म नहीं है, फॉर्म है, form in the form collateral देगा एक्स्ट्रा। थर्ड पार्टी जो है वो surety bond, this is credit enhancer. और स्ट्रक्चर क्या होगा, ये ओरिजिनेटर्स को, इन्वेस्टर्स को, क्रेडिट एनहेंसर को, सबको साथ साथ लेकर आएगा, ठीक है जी। हाँ बोलो। हाँ तो पहला क्वेश्चन तो हो गया भाई। क्या क्वेश्चन था कि कितने पार्टिसिपेंट एग्जाम में आता है सर, चार नंबर का, ठीक है सर। तो ये पूरे लिखना जरूरी है क्या भाई, तीन इधर का लिख दो, तीन चार इधर के लिख दो तो भी चल जाएगा, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे हमको पॉइंट लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन खत्म। दूसरा बताइए बेनिफिट क्या है सिक्योरिटाइजेशन का। बेनिफिट अगर हमें देखना है तो हमें किसके एंगल से पूछ रहा है ये देखना पड़ेगा। एक तो ओरिजिनेटर्स के एंगल से बेनिफिट और एक इन्वेस्टर्स के एंगल से बेनिफिट। क्या बेनिफिट है बताइए। बेनिफिट तो एक मुझे साफ साफ दिख रहा है, क्या कि भाई साहब हमको डेट से, ओरिजिनेटर्स को तो बेनिफिट है क्योंकि डेट से पैसे नहीं उठाना पड़ रहा, ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग हो गया, off balance sheet finance loans को ट्रांसफर किया, बदले में कैसा गया, ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। जितना कैपिटल टाई अप था, फंसा था, वो क्या हो गया, रिलीज हो गया, बिना डेट के रिलीज हो गया। इससे अच्छा क्या चाहिए, ठीक है। दूसरा भाई साहब जो ओरिज बैंक है, बैंक आप अपने काम पर फोकस करो यार, आप इसी के चक्कर में मत रहो कि यार ये पैसे का अरेंजमेंट करना, पैसे का पैसे का अरेंजमेंट हो गया, सिक्योरिटी इश्यू हो गया, आप आप खुद सिक्योरिटी इश्यू करने का मत सोचो।
बैंक, अब ऐसा लगता ना एसपीवी शेयर इश्यू कर सकता तो बैंक क्यों नहीं कर सकता? मत करो भाई, अपने काम पर फोकस करो ज्यादा अच्छा। तो वही है, बोले कंसंट्रेट कीजिए भाई अपने कोर बिजनेस पे, ठीक है। और दूसरा बर्डन ऑफ डिफॉल्ट शिफ्ट हो जाएगा। सर ये burden of default is shifted मतलब देखो मैं हूँ ओरिजिनेटर, हाँ मैंने लोन दिया था लोगों को, यस, वसूल करने की जिम्मेदारी मेरी थी, पर मैंने तो लोन्स एंड एडवांसेस एसपीवी को ट्रांसफर कर दिया, मेरा तो टेंशन खत्म। पैसा डूबेगा तो किसका डूबेगा? इन्वेस्टर का, मेरा तो नहीं डूबेगा। It means मेरा जो बर्डन है डिफॉल्ट वो शिफ्ट हो गया, और किस पे शिफ्ट हो गया? इन्वेस्टर्स पे। सर आपको पैसे नहीं देना पड़ेगा, वो डिपेंड करता है कि रिकोर्स है कि नॉन रिकोर्स, वो मैं डिस्कशन करूंगा, ठीक है। सर फाइनेंशियल रेशियो इंप्रूव हो गया, हाँ फाइनेंशियल रेशियो इंप्रूव हो जाएगा। और बात हमेशा किसकी करना, capital to weighted asset ratio improve, क्योंकि, अ, स्टडी मटेरियल में ही लिखा है sir capital, capital to weighted asset ratio. Sir ये क्या है? ये आपने पढ़ा था बैंकिंग में, कैपिटल कार करके ऐसा कुछ पढ़ते थे। वेटेड एसेट रेशियो, जितने भी वेटेड एसेट, ये रिस्क वेटेड एसेट रेशियो होना चाहिए, जितने भी एसेट्स है सब में रिस्क होता है, यस, कैश में रिस्क नहीं होता, बाकी जितने भी एसेट्स है सब में रिस्क होता है, पता नहीं पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो यहाँ जो है अगर आपका लोन्स है तो वो रिस्की है, तो ये जो रेशियो है ये यहाँ ज़्यादा फिगर होगा, यहाँ उतना ही फिगर होगा, तो ये जो रेशियो है पहले जितना आता था, अगर मैं इसमें से लोन्स एंड एडवांसेस हटा देता हूँ तो यहाँ फिगर कम हो जाएगा। क्या ये रेशियो ऑटोमेटिक इंप्रूव हो जाएगा? यस। मैं आपको बता नहीं सकता यहाँ फिगर विगर लिख के क्योंकि रिवीजन है, तो आपको ये लिखना पड़ेगा capital to risk weighted asset ratio improve हो जाएगा। और बोरिंग कॉस्ट कम हो जाएगा, पक्की बात है बोरिंग कॉस्ट कम होगा, क्योंकि अगर मैं खुद पैसे उधार लेता तो डेट इश्यू करता तो डेट वाले मुझसे ज्यादा पैसे मांगते, कॉस्ट ज्यादा मांगते, क्योंकि यार डेट बढ़ रहा था, उसकी अपेक्षा मैं इन्वेस्टर से ले रहा हूं तो वो क्या हो गया, बोरिंग कॉस्ट मेरा ऑलरेडी कम हो गया। सिक्योरिटीज पेपर, क्रेडिट इन्हेंसमेंट की वजह से बहुत सारी चीजें बता रहा है। तो सुनो यहाँ की बात कर लेते हैं पहले, ये वाला किसकी बात कर लूं मैं, ओरिजिनेटर्स को क्या फायदे, securitization, off balance sheet financing, off balance sheet finance मतलब डेट की जरूरत ही नहीं पड़ी। दूसरा, मेरा जो फोकस है वो अपने बिजनेस पे करूं तो ज्यादा अच्छा, कंसंट्रेशन मेरे अपने बिजनेस पे हो रहा, ठीक, मैं सिक्योरिटी इश्यू इश्यू के चक्कर में नहीं पड़ रहा। तीसरा, जो बोरिंग कॉस्ट है वो क्या हो गया, कम, बोरिंग कॉस्ट कम हो गया। और चौथा जो है ये दिख रहा है मेरा क्या फाइनेंशियल रेशियो इंप्रूव हो गया है, यस। और आपको लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, capital to weighted asset ratio. ये किसको बेनिफिट है, ओरिजिनेटर्स को। अब किसकी बात कर रहे हैं, अब बात कर रहे हैं इन्वेस्टर्स को क्या बेनिफिट है।
भाई साहब इन्वेस्टर्स को सोच कर देखो अच्छे से, इसका जो इसने जो सिक्योरिटी खरीदा होगा जो भी, तो इसका जो पैसा है, पैसा है वो कहाँ से आने वाला है सर? इससे भी आने वाला, इससे भी आने वाला, इससे भी आने वाला, क्योंकि ये जो शेयर्स इश्यू हुए हैं वो तो इन सब का पुल बनाकर हुए हैं। तो क्या ऑटोमेटिक डाइवर्सिफिकेशन हो गया? यस। तो यहाँ क्या लिखेंगे? डाइवर्सिफिकेशन ऑफ रिस्क, रिस्क का डाइवर्सिफिकेशन हो गया। दूसरा क्या है? रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, क्योंकि बैंक बीच में, बैंक ने जिसको भी लोन दिया होगा पक्का सोच समझ के दिया होगा, तो इन्वेस्टर का तो टेंशन ही खत्म नहीं यार कि यार जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है वो पूरा की पूरा हो गया है। और दूसरा प्रोटेक्शन अगेंस्ट डेट हो गया। प्रोटेक्शन अगेंस्ट डेट मतलब सर इन्वेस्टर ने पैसा लगा दिया सिक्योरिटी में, अब इन्वेस्टर को चाहिए पैसा। सर बाई चांस ऑब्लाइगर्स पैसे ना दे, ऑब्लाइगर्स पैसे ना दे तो पैसे कौन देगा? क्या ओरिजिनेटर से पैसे मांगा जा सकता? सुनना बेटे ये काम की चीज है। इन्वेस्टर को पैसे चाहिए, हाँ बोलो हाँ, ऑब्लाइगर्स को देना चाहिए था, उन्होंने डिफॉल्ट कर दिया, तो क्या इन्वेस्टर्स ओरिजिनेटर्स के पास जा सकता है? जा सकता है अगर ये रिकोर्स बेसिस पे है तो। ये फैक्टरिंग में पढ़ने को मिला होगा, रिकोर्स बेसिस पे है तो आप इन्वेस्टर आप ओरिजिनेटर से पैसे ले सकते हो। अगर नॉन रिकोर्स है तो फिर इन्वेस्टर को पैसे ओरिजिनेटर से तो नहीं मिलेंगे, पर इसके लिए इंश्योरेंस अरेंजमेंट है, तो टेंशन वाली बात अभी भी नहीं है। क्रेडिट डिफॉल्ट, डिफॉल्ट स्वैप करके होता है, तो रिकोर्स है तो ओरिजिनेटर पैसे देगा, नॉन रिकोर्स है तो इंश्योरेंस अरेंजमेंट है ये। ठीक है, रट्टा मारे, हाँ रटना तो पड़ेगा ही है। तो सर जी चलो बात करते हैं दूसरा बेनिफिट। बेनिफिट पूछेगा, बेनिफिट चार नंबर का, तो दो किसके एंगल से? ओरिजिनेटर्स के एंगल से, दूसरा किसके एंगल से? इन्वेस्टर्स के एंगल से। ओरिजिनेटर्स के एंगल से कितने पॉइंट? एक तो ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग हो गए, दूसरा जो रेशियो है, रेशियो कौन सा ratio? Capital to weighted asset ratio, वो बढ़ गया, इंप्रूव हो गया। दूसरा मेरा फोकस कंसंट्रेशन अपने बिजनेस पे है, और चौथा बोरिंग कॉस्ट कम हो गया, बोरिंग कॉस्ट जो बोरिंग कॉस्ट है वो कम हो गया। इन्वेस्टर्स को क्या फायदा भैया? डाइवर्सिफिकेशन है, अलग जगह अलग जगह पैसा लग गया आपका, ऑटोमेटिक लग गया। दूसरा क्या है? रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट बैंक ने पूरा किया होगा। और तीसरा क्या दिख रहा? तीसरा दिख रहा है कि भाई डेट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन हो गया, अगर रिकोर्स है तो ओरिजिनेटर पैसे देगा, अगर नॉन रिकोर्स है तो इंश्योरेंस, इंश्योरेंस अरेंजमेंट है, कोई समस्या नहीं। तो दो पॉइंट हो गए। पहला क्या हुआ था अपना सर? पहला हुआ था पार्टिसिपेंट कितने होते हैं, सिंपल है। और दूसरा क्या हुआ? बेनिफिट क्या है।
आगे चले, यस। अब तीसरा क्या है, मैकेनिज्म, मैकेनिज्म ऑफ सिक्योरिटाइजेशन और फीचर ऑफ सिक्योरिटाइजेशन, इन दोनों को रटवाना पड़ेगा। रटवा, मैं रटवाने के लिए ही आया हूं, मैंने आपसे पहले ही कहा। ये लो भाई, मैकेनिज्म ऑफ सिक्योरिटाइजेशन, पहले इसको समझ ले। ये दोनों एक जैसे दिखेंगे आपको, आपको बिल्कुल ध्यान से समझना। सर मैकेनिज्म ऑफ सिक्योरिटाइजेशन क्या है, चलो समझते हैं जी। ये पॉड नहीं है, ये पुल है, पुल। सबसे पहले मतलब क्या प्रोसेस है, मैकेनिज्म का मतलब प्रोसेस, तो सुनना ध्यान से। सबसे पहले मैं बहुत सारे लोग, मैं हूँ ओरिजिनेटर्स, तो मैंने जो एसेट्स हैं, लोन्स है, उनका एक पुल बना लिया, क्रिएशन ऑफ पुल, और उसको किसको ट्रांसफर कर दिया, स्पेशल पर्पस व्हीकल को। Creation of pool of assets या लोन्स एंड एडवांसेस, पुल बनाया, फिर इसको ट्रांसफर किसको कर दिया, स्पेशल पर्पस व्हीकल को। अब स्पेशल पर्पस व्हीकल ने उसका क्या किया, उसको अनबंडलिंग किया, जो भी उसके बदले में क्या इश्यू कर दिया, सिक्योरिटीज इश्यू कर दिया। यहाँ तक खत्म। पहला, दूसरा ट्रांसफर किया, उसने सिक्योरिटीज इश्यू कर दिया। अब भाई इनसे पैसे वसूल करने, ईएमआई तो कलेक्ट करना पड़ेगा, वैसे तो receiving and paying agent collect करता, पर अगर वो ना भी करे तो ओरिजिनेटर्स भी काम कर सकता है। तो ओरिजिनेटर्स आपकी ड्यूटी है कि आप ईएमआई वसूल करोगे और एसपीवी वगैरह को दोगे। कलेक्शन तो करना पड़ेगा ना ऑब्लाइगर से, उसको बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एसेट्स, एडमिनिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है सर। और सर वो नहीं दिए तो, तो सर आपको देना पड़ेगा। ओरिजिनेटर्स, अगर आप रिकोर्स बेसिस पे है तो आपको देना पड़ेगा, रिकोर्स टू ओरिजिनेटर्स। ठीक है सर, वो देना पड़ेगा। मैं वो वाले पॉइंट रटवा रहा हूं आपको जो आपको लिखना है एग्जाम में, नंबर मुझे पास करवाना सर आपको। ठीक है सर। और उसके बाद वो जब फंड मिलेगा एसपीवी को, वो किसको, इन्वेस्टर्स को ट्रांसफर कर देगा। फिर से सोचते हैं फटाफट से काम, पहले क्रिएशन करेंगे पुल ऑफ एसेट्स, फिर किसको ट्रांसफर करेंगे, एसपीवी को। एसपीवी क्या करेगा, उसके लिए सिक्योरिटीज इश्यू करेगा। फिर ओरिजिनेटर्स क्या करेगा, एडमिनिस्ट्रेशन करेगा। और अगर ये डिफॉल्ट करेंगे तो ओरिजिनेटर्स खुद पेमेंट करेगा। और उसके बाद वो जो पेमेंट होगा एसपीवी को, वो किसको ट्रांसफर कर देंगे, वो इन्वेस्टर्स को ट्रांसफर कर देंगे। और क्रेडिट रेटिंग करवाना है तो वो करवा सकते हैं। तो बिल्कुल ध्यान से समझना, मैंने वही काम किया। पहले क्रिएशन करेंगे पुल ऑफ एसेट्स का, कोई शक नहीं। फिर मतलब सेग्रीगेट करेंगे एसेट्स को, दस साल वाला, दस साल वाला लोन, जितने भी दस दस साल वाले एक पुल में डाल दो, कितने पंद्रह पंद्रह साल वाले एक पुल में डाल दीजिए, ठीक है। फिर एसेट ट्रांसफर हो जाएगा, किसको ट्रांसफर हो जाएगा, एसपीवी को। उसके बाद सिक्योरिटी इश्यू होगा। और सिक्योरिटीज कितने टाइप की हो सकता है, pass through securities, pass through certificate होना चाहिए।
Pass through certificate and pay through securities, ठीक। आ, सर ये क्या चीज़ होता है ये आगे समझाने वाला हूँ। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन होगा, कैसे, जैसे रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट काम करता है वैसे ही। उसके बाद रिकोर्स टू ओरिजिनेटर्स, अगर डिफॉल्ट होगा तो आप ओरिजिनेटर से वसूल कर सकते हैं। फिर उसके बाद रिपेमेंट क्या हो जाएगा, फंड, और अगर क्रेडिट रेटिंग वो इंस्ट्रूमेंट का आपको करना पड़ेगा। वैसे ये लास्ट में नहीं डालना चाहिए था, शुरू में ही हो जाना चाहिए था, पर मैं पूरी तरह से स्टडी मटेरियल को फॉलो कर रहा हूँ। क्या ये पॉइंट हो गया मैकेनिज्म। और अच्छा तो ये होगा कि ये जब लिखो तो इसके साथ एक डायग्राम भी बना लो जिसके थ्रू मैं समझा रहा हूँ, वो डायग्राम भी बनाओगे ना तो सफिशिएंट। ठीक है, याद होना चाहिए ये मेरा, ये अगर याद नहीं करवा पाया तो भाई कोई मतलब नहीं है क्लासेस का। क्या क्या मैकेनिज्म है सर, इसके अलावा भी हम लिख सकते हैं कि लिखोगे पर मुझे नहीं मालूम नंबर देगा कि नहीं देगा, इसलिए तो मैं रटवाने आया हूँ ना यार। ठीक है सर, अब ये वाला कर ले, features of securitisation. Yes, features sir, features में क्या, फीचर्स में क्या होता है सिक्योरिटाइजेशन? बस सर सिक्योरिटाइजेशन स्पेशली है कि हम सिक्योरिटीज जो है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट वो क्रिएट कर रहे हैं। हाँ वही तो है सिक्योरिटाइजेशन, आप फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्रिएट कर रहे हो। ठीक, सिक्योरिटी इश्यू कर रहे हैं, सिक्योरिटी बताओ लोन को आप कन्वर्ट कर रहे हो सिक्योरिटीज में। इसके अलावा और क्या फीचर्स में लिख सकते हैं, बंडलिंग एंड अनबंडलिंग कर रहे हैं। बंडलिंग अनबंडलिंग समझाया था मैंने, पहले बंडल बनाया बहुत सारे लोन को इकट्ठा करके पुल बना के, और फिर उसके को छोटे छोटे टुकड़ों में सिक्योरिटी इश्यू कर दिया, ब्रोकन कर दिया इंस्ट्रूमेंट में। ये रिस्क मैनेजमेंट का भी टूल है। रिस्क मैनेजमेंट क्योंकि ओरिजिनेटर्स को जो रिस्क था डिफॉल्ट का वो उन्होंने ट्रांसफर कर दिया, अगर रिकॉर्ड्स नहीं है तो किसको ट्रांसफर कर दिया, इन्वेस्टर्स को ट्रांसफर कर दिया, अगर नॉन रिकॉर्ड्स है तो। ठीक है, स्ट्रक्चर फाइनेंस है। स्ट्रक्चरल फाइनेंस क्या होता है सर? एक होता है ट्रेडिशनल फाइनेंस। ट्रेडिशनल फाइनेंस में एक्चुअल में आप पैसा उठाते हो डेट से और उसको कहीं लगा देते हो। स्ट्रक्चरल फाइनेंस कुछ ऐसा नहीं होता, स्ट्रक्चरल फाइनेंस होता है बिल्कुल अलग। आप इस तरह से पैसों का अरेंजमेंट कर रहे हो ताकि इन्वेस्टर जो पैसा लगा रहे हो उन्हें रिस्क दिख रहा है, रिटर्न दिख रहा है, बहुत सारी बातें स्ट्रक्चरल फाइनेंस समझाने में टाइम लग जाएगा। तो बस एक ये पॉइंट है जो आपको यहाँ से काम की बात लिखा है, risk return trade off of investor लिखा है, बाकी इसके विषय में आप डिटेल में लेक्चर में देख सकते हो। ट्रेंचिंग, ट्रेंचिंग का क्या मतलब हुआ सर? ट्रेंचिंग का मतलब, ट्रेंचिंग वही तो है यार, जो आपका जो लोन था जो ट्रांसफर हुआ उसको आपने छोटे छोटे टुकड़ों में, सिक्योरिटीज के छोटे छोटे टुकड़ों में इश्यू कर दिया, this is trenching. और दूसरा क्या, होमोजेनिटी। जो सिक्योरिटीज इश्यू हो रही वो होमोजीनियस नेचर की है। होमोजीनियस का मतलब होता है क्या होता है सर होमोजीनियस का मतलब? मतलब हम लोग क्या करते हैं, जब लोन है, लोन उसको एक पंद्रह साल का लोन, बीस साल का लोन, दस साल, उसको अलग अलग पुल बनाते और एक जैसे लोन को एक इसमें रखते। होमोजीनियस तो मेरे ख्याल से आप समझ ही गए हो इतना, और उसके से फिर सिक्योरिटी इश्यू करते हो, तो ये होमोजीनियस नेचर के होते हैं। ठीक है सर, रट्टा मारे क्या? इधर क्या है? फीचर्स। फीचर्स में क्या क्या है जरा पढ़ते फीचर्स में, और याद रखना फीचर्स और मैकेनिज्म एक जैसा लग सकता है, इसलिए फीचर्स को अच्छे से। फीचर्स की मैं बात करूं, सिक्योरिटाइजेशन है क्या सर? सिक्योरिटी, हाँ, creation of financial instrument, creation of financial instrument. दूसरा बंडलिंग एंड अनबंडलिंग हो रहा है, बंडलिंग एंड अनबंडलिंग, ठीक। तीसरा और, और सोचो क्या होगा सर, ट्रेंचिंग, हाँ ट्रेंचिंग, छोटे छोटे सिक्योरिटी में इश्यू कर रहा है trenching. Sir risk management, yes risk transfer हो रहा है, रिस्क मैनेजमेंट। और सर होमोजेनिटी, होमोजेनियस, होमोजेनिटी बोल सकते हो, यस होमोजेनियस नेचर की सिक्योरिटी इश्यू। इसके अलावा और क्या भूल गए थे, स्ट्रक्चरल फाइनेंस, स्ट्रक्चरल फाइनेंस, ये दोनों याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। आगे जाके ना एक फिर एक रिवीजन लेंगे फटाफट से, हेडिंग हेडिंग। आगे सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट, ये अगला पॉइंट रहेगा कि सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट कितने टाइप के होते हैं। तो देखा जाए तो एक होता है पास थ्रू से, मतलब इन्वेस्टर्स को जो सिक्योरिटी इश्यू हो रही है ना, सिक्योरिटी वो कितने टाइप से कर सकते हो। तो एक तो होता है पास थ्रू सर्टिफिकेट, और एक होता है पे थ्रू सिक्योरिटीज, और एक होता है स्ट्रिप्ड सिक्योरिटीज। तीन सिक्योरिटी, तीन टाइप की security, pass through certificate, pay through securities और स्ट्रिप्ड सिक्योरिटीज। ठीक है जी, ठीक है। पास थ्रू सर्टिफिकेट क्या है भाई, सीधी सी बात है, बिल्कुल जल्दी जल्दी करना है। पास थ्रू सर्टिफिकेट है क्या चीज, पास थ्रू सर्टिफिकेट में होता क्या सर? पास थ्रू सर्टिफिकेट में होता कुछ नहीं है, हम इन्वेस्टर से बोलते आप खड़े हो जाइए, और जो भी होम लोन से, चाहे जो भी लोन से जो भी पैसा आएगा, चाहे इंटरेस्ट का पैसा आए चाहे प्रिंसिपल का, जो भी पैसा आएगा हम सबको बांट देंगे। किसी ने दस हजार के लिए पैसा लगा रखा होगा, किसी ने पांच हजार पैसा लगा रखा होगा, तो हम प्रोपोर्शनेट बांट देंगे। जो भी पैसा आएगा हम बांटते जाएंगे, जितने जल्दी आएगा उतने जल्दी बांट देंगे, टेंशन खत्म। हमें आपका पैसा नहीं रोकना, ठीक है। सबको एक साथ, लास्ट में सबको एक साथ फुल पेमेंट हो जाएगा, That's it. इसमें कभी भी हम ये नहीं बोलेंगे कि यार ठीक है आपका दस साल का है क्या, तो आपका दस ही साल में पेमेंट होगा पूरा, और जो बचा हुआ पैसा वो हम कहीं इन्वेस्ट कर देंगे। नहीं, मेरी बात सुन, अगर बहुत सारा पैसा आएगा तो बहुत सारा पैसा बांट देंगे, जितना आएगा खत्म करेंगे। This is pass entire receipt of cash transfer proportionately including prepayment of loan. Prepayment का भी पैसा आएगा वो भी बांट देंगे।
सब की सब टर्मिनेट कैसे होगा? साथ साथ होगा, single maturity. This is pass through certificate. लेकिन पे थ्रू सिक्योरिटीज ऐसा नहीं है। इनका क्या कहना है, इनका मैच्योरिटी अलग होता है, किसी का दस साल, किसी का पांच साल, किसी का दो साल। अगर पैसा एक साथ आ गया तो हम पूरा नहीं बांटेंगे कि हम दो साल में खत्म कर दें, हम कहेंगे दो साल का पकड़ो और जो बचा पैसा भी आपका तीन साल बाकी है और हमारे पास पैसा बचा हुआ है तो हम आपको नहीं देंगे, हम आपको उसको री इन्वेस्ट कर देंगे, कहीं इन्वेस्ट कर देंगे, ठीक है। Prepayment of loan can be used for reinvestment, मतलब इसमें पे थ्रू सिक्योरिटी और पास थ्रू सर्टिफिकेट में एक ही अंतर है, यहां जो आएगा वो जाएगा और यहां जितना आपका बनता आप ले लीजिए, बाकी बाद में लेना, बचा हुआ हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। और एक होता है स्ट्रिप्ड सिक्योरिटी, स्ट्रिप्ड, इसमें दो भाग है, एक है इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटीज और एक होता है principal only securities. Interest only principal नाम से लग रहा है भाई, आप कौन हो, आपको इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटी चाहिए ले लीजिए, आपको मालूम है पैसे कम मिलेंगे, इंटरेस्ट आएगा तो इंटरेस्ट देंगे, इंटरेस्ट आएगा तो इंटरेस्ट देंगे, और प्रिंसिपल आएगा तो हम आपको नहीं देंगे, वो प्रिंसिपल जो प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी खरीद रहा है उसको प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी को पैसे देंगे, इंटरेस्ट वाले को इंटरेस्ट, प्रिंसिपल वाले को प्रिंसिपल, बात खत्म। तो यही है, receive only interest, receive only principal, ठीक है। लेकिन यहां कुछ इंपॉर्टेंट बात है, अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है, बढ़ता है, मैं हूं, मैंने होम लोन ले रखा, मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गए, ओहो भाई तो मैं प्रिंसिपल नहीं चुकाता, इंटरेस्ट दो भाई, रहने दो, पैसे मुझ पे उधार है, कोई दिक्कत नहीं, रह जाने दो उधार, क्योंकि मार्केट में तो ज्यादा है, तो प्रिंसिपल चुकाना बंद कर दूंगा मैं, मैं सिर्फ इंटरेस्ट पे फोकस करूंगा। मैंने कहा मैं देने को तैयार हूं ना यार हमेशा के लिए, मुझ मैं उधार रहने दो मुझ पर, मैं इंटरेस्ट देते जाता हूं। इसमें क्या होगा मालूम है, क्योंकि ओरिजिनेटर्स को प्रिंसिपल नहीं मिलेगा तो प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी वाले को कै-, कैसे पैसे मिलेगा। तो इस कंडीशन में प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी का वैल्यू क्या हो जाएगा, अच्छा इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटी का वैल्यू क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। मार्केट में इंटरेस्ट क्या हो गया सर, मार्केट में इंटरेस्ट बढ़ गया, मार्केट में इंटरेस्ट बढ़ गया और मुझे कम इंटरेस्ट पे मिला, तो भाई इंटरेस्ट दो ना यार, क्या फर्क पड़ा, प्रिंसिपल मत दो सस्ते में, तो इंटरेस्ट देते जाऊंगा, तो इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। अगर प्रीपेमेंट हो रहा है प्रिंसिपल का, अगर मैं प्रिंसिपल चुकाना स्टार्ट कर दिया कि जल्दी जल्दी पैसे चुकाओ, मार्केट में कम है रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो सुनो इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्या समझ पा रहे हो यार, प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी, क्योंकि पैसे मिलना स्टार्ट हो जाएगा ना प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी क्या हो जाएगा, बढ़। ये बात यहां भी लिखी हुई है, काश आप समझ जाओ इस बात को, ये शब्द लिखना जरूरी है सर, इसलिए मैंने डिस्कशन किया।
फाइनल करें, कितने टाइप की सिक्योरिटी हो सकती है। एक होता है पास थ्रू सर्टिफिकेट, एक होता है pay through security. Pass through certificate जो आएगा वो जाएगा, पे थ्रू सिक्योरिटीज जितना बनता उतना दे देंगे, जो बचा हुआ उसका इन्वेस्ट करेंगे। और स्ट्रिप्ड सिक्योरिटी को दो भागों में बात है, इंटरेस्ट ओनली, प्रिंसिपल ओनली। अगला point, problem in securitisation. India में क्या समस्या है भाई, क्या प्रॉब्लम क्या है सिक्योरिटाइजेशन? बड़ी बड़ी सारी समस्या है। एक तो साहब स्टैंप ड्यूटी बहुत ज़्यादा लग रही है, बारह परसेंट से भी ऊपर चली गई है स्टैंप ड्यूटी। दूसरा टैक्सेशन का आता पता नहीं कि किसकी इनकम है भाई, तो यही समझ में नहीं आता कि इनकम किसकी है, एसपीवी की है कि ओरिजिनेटर्स के इन्वेस्टर का क्या टैक्सेशन होगा, इसका समस्या है। दूसरी बात ये समझ में नहीं आ रही अकाउंटिंग कैसे करें, ओरिजिनेटर्स की बुक्स में क्या अकाउंटिंग होगी साहब, तो अकाउंटिंग क्या करना ये भी नहीं, बड़ा मुश्किल है, डिफिकल्ट है अकाउंटिंग। तो तीन बात तो यहाँ हो गई, स्टैंप ड्यूटी ज्यादा है, अकाउंटिंग का पता नहीं है, टैक्सेशन का पता नहीं है, दूसरा कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, सब कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन हो रहा है, सब अपने अपने हिसाब से डॉक्यूमेंटेशन कर रहा है, तो स्टैंडर्डाइजेशन का पता नहीं। दूसरा डेट मार्केट नहीं, डेट मार्केट का मतलब समझना, डेट मार्केट का मतलब अगर मैंने ऐसे सिक्योरिटी खरीदा, इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटी या प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी, तो भाई इसको बेचना थोड़ा सा मुश्किल होगा। जैसे शेयर मार्केट में होता ना शेयर्स, वो आसान है, ये थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए इनएडिक्वेट डेट। सेकेंडरी मार्केट बहुत मुश्किल है, एसेट बैक सिक्योरिटी का सेकेंडरी मार्केट है पर उतना लिक्विड नहीं है। और इनएफेक्टिव फोरक्लोजर ऑफ लोन, दिक्कत ये भी है एक कि भाई किसी ने हमसे लोन लिया है और वो लोन क्लोज करना है तो उसका क्या है, तो बड़ी डिफिकल्टी होती है transfer of property in the event of default of borrower. Default के केस में बहुत सारी समस्या है लॉ से रिलेटेड, कितनी प्रॉब्लम्स है सिक्योरिटाइजेशन, स्टैंप ड्यूटी ज़्यादा, अकाउंटिंग, टैक्सेशन, डॉक्यूमेंटेशन पता नहीं सबका अपना है, ठीक है, स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है बोल सकता हूँ मैं सर। इसके अलावा डेट मार्केट जो है वो इनएडिक्वेट है और इनइफेक्टिव फोरक्लोजर्स। ये क्या था, problems in securitisation. Pricing of securities, securitize instrument, pricing कैसे करेंगे, प्राइसिंग ओरिजिनेटर्स के एंगल से। तो ओरिजिनेटर्स बोलेगा भैया जो मेरा पैसा गया है ना उतना आ जाना चाहिए, जितना भी कैश आउटफ्लो है सबको जोड़ो, डिवाइड कर दो, जितना शेयर इश्यू कर रहे हो, बात खत्म, जितना सिक्योरिटी आउटफ्लो। और इन्वेस्टर्स क्या बोलेगा, फ्यूचर में जो कैश मिलने वाला, किससे मिलने वाला, ऑब्लिगर से, उसका डिस्काउंटिंग कर लेंगे। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, ये बात। हालांकि ये क्वेश्चन अभी तक आया नहीं।
क्या चैप्टर खत्म हो गया? यस सर, चैप्टर खत्म तो हो गया, पर क्या एक बार रिवीजन करने का बनता है? यस बिल्कुल, मुझे करवाना पड़ेगा सर। आप कह रहे हो सर हो तो गया रिवीजन खत्म, नहीं भाई मुझे रटवाना है, जल्दी जल्दी करते हैं। पार्टिसिपेंट इन सिक्योरिटाइजेशन कितने पार्ट? प्राइमरी, सेकेंडरी। प्राइमरी में कौन कौन है सर? प्राइमरी में है एक क्या नाम था, ओरिजिनेटर्स, बिल्कुल एसपीवी, यस, और एक क्या था, इन्वेस्टर्स। सेकेंडरी में कौन कौन थे सर? सेकेंडरी में कौन कौन थे? एक तो सर ऑब्लाइगर्स, बिल्कुल सही। दूसरा sir RPA, receiving and paying agent, बिल्कुल सही sir. Receiving and paying agent क्या, ट्रस्टी, हाँ बिल्कुल सही सर। रेटिंग एजेंसी, ये भी सही। ट्रस्टी हो गया, रेटिंग एजेंसी, क्रेडिट इन्हेंसर, ये भी सही। और सर एक स्ट्रक्चरर होता था जो डील करवाता था, बिल्कुल सही, पूरे नंबर। ठीक है, बेनिफिट क्या है भाई सिक्योरिटाइजेशन का? सर किसके एंगल से बोले? ओरिजिनेटर्स के एंगल से कि इन दोनों के एंगल से? तो सर ओरिजिनेटर्स के एंगल से सर इनको डेट नहीं लेना पड़ा, मतलब ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग, बिल्कुल सही। और क्या हो सकता था? सोचो सोचो, ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग के अलावा सर अपने बिजनेस पर ना मोर वो क्या फोकस हो रहा, कंसंट्रेशन, बिल्कुल सही, दो पॉइंट हो गए कोर बिजनेस पे। इसके अलावा, इसके अलावा और क्या सर, रिस्क मैनेजमेंट हो रहा है, बिल्कुल रिस्क मैनेजमेंट भी तो है एक, ठीक है, पर रिस्क मैनेजमेंट इसमें था कि नहीं था भाई? ये तो गड़बड़ हो रहा है। नहीं, ये हो सकता है क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट आगे है, ये मैंने कहा ना, ये गलत क्या हो, रिस्क मैनेजमेंट वैसे आना चाहिए था पर इसमें नहीं है, ठीक है। Off balance sheet, more specialisation in main business, financial ratio क्या होगा, इंप्रूव होगा, और इसके अलावा बोरिंग कॉस्ट क्या होगा, कम होगा, चार पॉइंट। इसके एंगल से बोलो डाइवर्सिफिकेशन हो रहा है, यस। और क्या था डाइवर्सिफिकेशन के अलावा, सोचो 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 सर, एक तो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहे हैं, यस। और क्या था लास्ट सर, डेट के अगेंस्ट क्या हो रहा है, प्रोटेक्शन हो रहा है, ये क्या हो गया, बेनिफिट। अब इसके अलावा दो चीजें थी, और दो चीजें क्या क्या थी, अब बेटे अब काम की चीज है, ये बेनिफिट भी हो गया। मैकेनिज्म, मैकेनिज्म ऑफ सिक्योरिटाइजेशन क्या होता था, क्रिएशन कर रहे हैं हम, पुल ऑफ एसेट्स ट्रांसफर कर रहा है स्पेशल पर्पज व्हीकल को, और स्पेशल पर्पज व्हीकल क्या कर रहा है, इसको सिक्योरिटीज इश्यू कर दे रहा है। ये तो वहां तक तो पहुंच गए। अब सिक्योरिटी इश्यू कर रहा तो वसूल करने का काम किसका रहेगा, ओरिजिनेटर्स का, वसूल का, सेल ऑफ सिक्योरिटी, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। वसूल करने का काम एडमिनिस्ट्रेशन का काम है ओरिजिनेटर्स का, जैसे रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट। अगर वसूल नहीं कर पाया तो रिकोर्स किसको देना पड़ेगा, ओरिजिनेटर्स को पैसे देना पड़ेगा, और ये पैसे फिर फाइनली किसको ट्रांसफर हो जाएंगे, इन्वेस्टर्स को ट्रांसफर हो जाएंगे। चाहो तो रेटिंग करवा सकते हो, ठीक। ये क्या हो गया हमारा मैकेनिज्म, चार डायग्राम अलग बना देना। अब बात किसकी कर रहे हैं, फीचर्स क्या क्या हो सकते हैं, फीचर्स। तो पहली बात, आप सिक्योरिटाइजेशन, सिक्योरिटी आप फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्रिएट कर रहे हो, ठीक है, बंडलिंग एंड अनबंडलिंग होगा। यहां आएगा रिस्क मैनेजमेंट।
इसके अलावा ये कौन सा फाइनेंस है, स्ट्रक्चर फाइनेंस। और क्या ट्रेंचिंग, ट्रेंचिंग, और क्या होता है होमोजेनिटी, ये भी आप कर सकते हो। आगे चलें, सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट कितने बताए मैंने, तीन। तीन कौन कौन से, pass through certificate, pay through security, strip, strip में इंटरेस्ट ओनली और प्रिंसिपल ओनली। और प्रॉब्लम्स क्या है सिक्योरिटाइजेशन का, प्रॉब्लम स्टैम्प ड्यूटी ज़्यादा है, अकाउंटिंग का पता नहीं, टैक्सेशन का पता नहीं, डेट मार्केट जो इनएडिक्वेट है, और, और इसके अलावा आपका क्या हो गया, इस कोई डॉक्यूमेंटेशन वगैरह का स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, और इनइफेक्टिव फोरक्लोजर ऑफ लॉ है। और ये तो ठीक है, टाइम पास है। सिक्योरिटाइजेशन खत्म, दो चार बार तो पक्का रिवीजन करना, बार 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 याद करना पड़ेगा। ये लैंग्वेज कहाँ की है, सारी की सारी, एक भी अपने मन से नहीं है, सब स्टडी मटेरियल का। चले नेक्स्ट, यस, क्या पढ़ रहे हैं हम अब, इसके बाद कौन सा चैप्टर, रिस्क मैनेजमेंट। चलो जी दूसरा चैप्टर रिवीजन करें जिसका नाम है रिस्क मैनेजमेंट। हालांकि रिस्क मैनेजमेंट में एक वैल्यूएट रिस्क है वार, जिस पर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं, तो 50-50 चांसेस है, मतलब प्रैक्टिकल आ गया तो थ्योरी नहीं आएगा, और इससे थोड़े से कम क्वेश्चन आते हैं, पर करना जरूरी, छोटा चैप्टर बिल्कुल छोटा। तो रिस्क मैनेजमेंट पहला क्वेश्चन खुद से करो कि अगर हम कोई बिजनेस करने का सोच रहे हैं या करने वाले हैं, हमें दिख भी रहा है कि प्रॉफिट है, तो भी क्या रिस्क है? यस। तो किसी भी बिजनेस में किस कितने टाइप का रिस्क हो सकता है। तो सोचते हैं सर, एक तो सर रिस्क ये है कि हम बिजनेस स्टार्ट करेंगे और हमें ऐसा लग रहा है कि हम जिस टेक्नोलॉजी से काम करने वाले, जिस टेक हो सकता है कि फ्यूचर में वो टेक्नोलॉजी चेंज हो जाए। पहले बड़े सारे इंटरनेट कैफे चल रहे थे, बड़े सारे <clears throat> कैमरे का काम चल रहा था, कैमरामैन, आजकल मोबाइल से बहुत सारे काम हो जाते हैं, टेक्नोलॉजी चेंज हो गई। तो टेक्नोलॉजी चेंज होने की वजह से भी एक रिस्क है जिसको हम स्ट्रेटेजिक रिस्क बोलते हैं। आपकी स्ट्रेटजी जो आपने बनाया है वो फेल हो सकती है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। टेक्नोलॉजी तो एक एग्जाम्पल, नया कॉम्पिटिटर आ सकता है मार्केट में, ठीक है, वो उससे भी हमारी जो स्ट्रेटजी वो फेल हो सकती है। This is strategic risk, बात करूंगा अभी। दूसरा है compliance risk. Sir compliance risk का मतलब, मतलब यार कि मान लो, इसमें एक एग्जांपल आता पर फिर भी मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो कोई एक बिजनेस है यहाँ, हाँ शुगर बिजनेस के इसी से डिस्कस कर ले, तो टोटल मिलाकर टाइप ऑफ रिस्क और टाइप ऑफ रिस्क में चार टाइप का रिस्क आपको लिखना पड़ेगा अगर क्वेश्चन आता है तो। कौन कौन सा रिस्क लिखना पड़ेगा? Strategic risk.
कंप्लायंस रिस्क, इसके अलावा ऑपरेशनल रिस्क और इसके अलावा फाइनेंशियल रिस्क। चार टाइप का रिस्क आपको लिखना पड़ेगा। स्ट्रेटेजिक रिस्क क्या होता है? तो जब ये चार टाइप का रिस्क, स्ट्रेटेजिक रिस्क क्या होता है? आपकी स्ट्रेटेजी इफेक्टिव नहीं रह पाएगी, किन वजह से? टेक्नोलॉजी में चेंज आ सकता है, नया कॉम्पिटिटर आ सकता है मार्केट में, कस्टमर का डिमांड जो है वो शिफ्ट हो सकता है। This is strategic risk. आपको इसके साथ एग्जाम्पल भी लिखना पड़ेगा, क्योंकि मैं रिवीजन करवा रहा हूं इसलिए मैं पूरी बात डिटेल से नहीं करूंगा। एक कोडेक का एग्जाम्पल, इसके अलावा नोकिया का एग्जाम्पल। कोडेक, कोडेक पता है, पहले कैमरा चलता था और उस कैमरे में रोल डालना पड़ता था, रोल, और उससे फोटो जो रोल से निकलता था उसको आप उससे फिर फोटो बनती थी। एक्चुअल में ऐसा होता था, हार्ड कॉपी। कोडेक ने अपडेट नहीं हो पाया, टेक्नोलॉजी आई, डिजिटल कैमरा आया, पर कोडेक ने खुद को चेंज नहीं किया। तो कोडेक टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है भाई, तो उसकी वजह से कोडेक जो कैमरा जो रोल बनता था सब खत्म हो गया। डिटेल में मैंने कहानी बताया है, वो अभी हमारे पास टाइम नहीं, इसका एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा। नोकिया याद है? नोकिया, हाँ सर, वो ऐसा वाला मोबाइल होता था, टच वाला, टच वाला मोबाइल, टच मतलब आपको कीपैड वाला। नोकिया ने भी वक्त रहते, वक्त रहते अपडेट नहीं हो पाया, टेक्नोलॉजी चेंज हुआ, टच स्क्रीन मोबाइल आने लगे, उसकी वजह से सैमसंग भी आ गया और नोकिया जो है वो ख़त्म। ठीक है सर, ऐसे ही जेरोक्स जो है, जेरोक्स ने अपना काम प्रॉपरली किया। ये सारे एग्जाम्पल आपको लिखने पड़ेंगे, कौन सा रिस्क, स्ट्रेटेजिक रिस्क। दूसरा कौन सा, कंप्लायंस रिस्क। कंप्लायंस मतलब कंप्लायंस ऑफ लॉ, ठीक है, लॉ है, लॉ, लॉ नहीं है, लॉ, कंपनी लॉ, ठीक है सर। है क्या ये? लॉ एंड रेगुलेशंस। हो सकता आप जो बिजनेस कर रहे हो उसमें एक स्टेट के अलग रेगुलेशंस हो और दूसरे स्टेट में अलग रेगुलेशंस है, या फिर जो आप बिजनेस कर रहे हो कुछ समय बाद गवर्नमेंट का रूल्स आ गया, लॉ आ गया कि आप वो बिजनेस में यूज नहीं कर सकते, या उस बिजनेस में जो आप प्रोडक्ट यूज कर रहे हो, रॉ मटेरियल यूज कर रहे हो, उसको यूज नहीं कर पाओगे। उस चक्कर में आपका बिजनेस बंद करना पड़ेगा। This is compliance risk, क्योंकि हमें गवर्नमेंट का ऑर्डर मानना ही पड़ेगा। ठीक, तो लिखा company fails to comply with law, it will pose a serious threat to its survival. Cement business है आपका, अच्छा चल रहा है, ये एग्जांपल सीमेंट और शुगर बिजनेस वाला आप लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा। सीमेंट बिजनेस है, अच्छा चल रहा है, आप शुगर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, शुगर बिजनेस इस स्टेट में तो चल गया, किसी और स्टेट में स्टार्ट, और वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशंस अपने, तो वहाँ आप कंप्लायंस रिस्क है, वहाँ आप शुगर बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते। ये सारी कहानी आपको लिखना पड़ेगा। दो टाइप का रिस्क में, स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक रिस्क और दूसरा कौन सा, कंप्लायंस रिस्क। तीसरा कौन सा, ऑपरेशनल रिस्क।
सर ये ऑपरेशनल रिस्क क्या है? भाई डे टू डे ट्रांजेक्शन होती है और ट्रांजेक्शन में गलतियां भी हो सकती है, लोगों से गलतियां हो सकती है, आप जो प्रोसेस कर रहे हो उसमें गलतियां हो सकती है, तो वो भी एक रिस्क है ना यार। वहां अगर गलतियां हुई तो उससे कैसे बचोगे? This is operational risk, this is internal risk है इसमें, ठीक है। बिजनेस में बहुत सारा रिस्क है, internal risk. And last financial risk, पैसा पैसा पैसा। क्या बिजनेस पैसों की वजह से बंद हो सकता? पैसों की वजह से ही तो बंद होता है। This is, ये इंपॉर्टेंट रिस्क है, फाइनेंशियल रिस्क। चेंज हो गई आपकी फाइनेंशियल कंडीशन, आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हो, जबरदस्त एक्सचेंज रेट में बहुत ज़्यादा चेंज हो गया, ये देख लो। हालांकि ये फाइनेंशियल रिस्क है, ठीक है, क्रेडिट रेटिंग वाला इंटरेस्ट रेट में चेंज हो गया बहुत ज़्यादा, तो ये भी फाइनेंशियल, ये इंपॉर्टेंट रिस्क है फाइनेंशियल रिस्क। तो अगर आएगा टाइप ऑफ रिस्क लिखने के लिए तो आपको चार लिखना पड़ेगा। स्ट्रेटेजिक रिस्क, टेक्नोलॉजी, कॉम्पिटिटर आ गया मार्केट में, इसकी वजह से जो रिस्क है वो, इसमें कोडेक वाला लिखना पड़ेगा, नोकिया लिखना पड़ेगा, सैमसंग का लिखना पड़ेगा एग्जाम्पल। स्ट्रेटेजिक रिस्क के बाद क्या लिखना पड़ेगा? कंप्लायंस रिस्क, जिसमें शुगर वुगर का लिखोगे बिजनेस का। उसके बाद operational risk and the last financial risk. Financial risk ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। और फाइनेंशियल रिस्क में हमें टाइप्स पढ़ना है। पहले तो आपसे अगर बोलेगा टाइप ऑफ रिस्क बताओ तो ये चार रिस्क लिख देना, चार नंबर मिलेगा। पर वो कहेगा फाइनेंशियल रिस्क के विषय में समझाओ, तो पहले फाइनेंशियल रिस्क का लिखना पड़ेगा और उसके बाद फाइनेंशियल रिस्क कितने टाइप का होता है ये लिखना। फाइनेंशियल रिस्क क्या हो सकता है sir? Currency risk, yes, financial risk. आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हो और करेंसी में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो रहा है, ये हमारा पैसों का ही तो दिक्कत है, this is currency risk. और क्या हो सकता है? Interest rate risk, banking business में बड़ा सारा आपने लोन ले रखा है और उसके रेट ऑफ इंटरेस्ट में चेंज होता है, तो ये भी एक टाइप का रिस्क है, इंटरेस्ट रेट रिस्क। हालांकि आप फ्लोटिंग व्लोटिंग के विषय में समझा सकते हो कि फ्लोटिंग रेट पे लोन लेंगे तो हमें रेट बढ़ने का डर रहेगा, बहुत सारी चीज़ें समझा सकते हो। Counter party risk, sir counter party क्या है? आपने किसी को गुड्स दिया और सामने वाले ने डिफॉल्ट कर दिया, आपने उधार माल बेचा और सामने वाले ने पैसे ही नहीं दिए, this is counter party risk. या आपने पैसे दे दिए एडवांस में और सामने वाले ने गुड्स पहुंचाया ही नहीं, काउंटर पार्टी रिस्क। तो मैंने बेसिकली तीन रिस्क है, काउंटर पार्टी, फॉरेक्स मतलब करेंसी रिस्क और इंटरेस्ट रेट रिस्क। आगे और एक रिस्क कौन सा हो जाएगा? लिक्विडिटी और पॉलि-, हालांकि पॉलिटिकल रिस्क होना नहीं चाहिए पर इसने डाल रखा। सर पॉलिटि-, पॉलिटिकल रिस्क क्या है?
जनरली फॉरेन फॉरेन में मेरा पैसा फंसा है, वहाँ कुछ गवर्नमेंट स्टेबल, जैसे यूक्रेन, पॉलिटिकल रिस्क, यूक्रेन में मेरा पैसा फंसा है, प्रॉपर्टी है और मुझे वहाँ आप कुछ कर ही नहीं सकते, पॉलिटिकल रिस्क, ठीक है। और एक कौन सा, लिक्विडिटी रिस्क। लिक्विडिटी का मतलब भाई अगर आपकी जितनी लायबिलिटी है उतना आपके पास एसेट्स नहीं, उससे कम है, तो आप तो बर्बाद हो सकते हो, लिक्विडिटी। हालांकि ये फाइनेंशियल रिस्क भी में कवर है, कितनी चीजें कवर है टोटल मिलाकर फाइनेंशियल रिस्क में। टोटल मिलाकर रिस्क कितने हैं? चार। स्ट्रेटेजिक, कंप्लायंस, स्ट्रेटेजिक, कंप्लायंस, इसके बाद ऑपरेशनल और एक फाइनेंशियल। और फाइनेंशियल के अंदर क्या आ जाएगा? फाइनेंशियल के अंदर counter party, interest rate, currency, liquidity और एक कौन सा, पॉलिटिकल रिस्क। बस खत्म चैप्टर, इतना ही है चैप्टर में और कुछ नहीं। इवैल्यूएशन कैसे करेंगे फाइनेंशियल रिस्क? फाइनेंशियल के रिस्क का मतलब डेट। भाई साहब डेट अगर ज्यादा है, फाइनेंशियल रिस्क ज्यादा है, तो आपको तीन लोगों के एंगल से, स्टॉक होल्डर्स जो है क्या वो भी परेशान रहेगा? हाँ, क्योंकि ज्यादा रिस्क है, हायर की हाई गियरिंग मतलब हाई रिस्क। तो भाई स्टॉक होल्डर भी चाहेगा कि यार ऐसी कंपनी में पैसा लगाऊं जिसमें डेट कम रहे। दूसरा, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, कंपनी अगर आप एक्सेस पैसा उधार लेते तो पेमेंट कैसे कर पाओगे, आप डिफॉल्ट कर सकते हो। और गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कि गवर्नमेंट अगर, गवर्नमेंट क्या सोचेगी, अगर कोई ज़्यादा पैसे उधार लेगा, एक एग्जांपल लिख देना लेहमैन ब्रदर्स का, तो समझाओ ना स्टोरी बेटे, समझाने का समय नहीं है कि लेहमैन ब्रदर्स के विषय में समझाऊं, पर फिर भी किसी को सुनना है तो डिस्क्रिप्शन में जाओगे regular lecture. Sir Lehman Brothers मतलब इतना सारा पैसा लिया गया उधार और वो भाग गया। लेहमैन ब्रदर्स छोड़ो, हम अपने इंडिया की बात करो, ना जाने बैंक से कितना पैसा उधार ले लिया, अब पेमेंट करने की स्थिति नहीं और आप भाग गए, तो क्या गवर्नमेंट को लॉस है या सोसाइटी को लॉस है? हम भी बर्बाद हो जाएंगे उस चक्कर में। तो ये भी आपको लिखना पड़ेगा गवर्नमेंट के पॉइंट, ये भी रिस्क है, इसको भी रिस्क है, स्टॉक होल्डर को भी और कंपनी को भी रिस्क है, ठीक है। तो जब भी आएगा रिस्क कितने टाइप की होती है, कितने टाइप की रिस्क? चार। सॉरी मैं बार बार सर रिपीट क्यों कर रहे हो बात को, रिपीट क्योंकि मैं याद करवा रहा हूँ। चार risk, strategic, compliance, operational and last financial. Financial के अंदर पांच, पांच है शायद, counter party, currency, interest rate, liquidity और पॉलिटिकल। और रिस्क का इवैल्यूएशन कैसे करोगे? इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है, गवर्नमेंट के वो तो और अच्छा नहीं है, सोसाइटी को डिस्ट्रैक्ट कर दोगे, और कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बर्बाद हो जाओगे, आप डिफॉल्ट कर दोगे।
ये वाला एक टॉपिक है जहां से क्वेश्चन आ गया था, method for identification and management of financial risk. बोले फाइनेंशियल रिस्क है, कैसे पहचानोगे कि फाइनेंशियल रिस्क है और उसको मैनेजमेंट कैसे करोगे। फिर से कैसे पता लगेगा कि फाइनेंशियल रिस्क है, अगर रिस्क है तो भाई साहब उसको मैनेज कैसे करोगे। आप काउंटर पार्टी रिस्क के विषय में बताइए कि कैसे पता लगेगा कि रिस्क है काउंटर पार्टी, और अगर रिस्क है तो उसको मैनेज कैसे करोगे। ऐसी किसके विषय में, पॉलिटिक्स। इसके विषय में मुझे नहीं लगता कि लिखने की जरूरत है, बिल्कुल सिंपल था, पर फिर भी बच्चों का कहना जब करवा ही रहे तो पूरा कंप्लीट ही करवाओ। तो सुनो, काउंटर पार्टी रिस्क कैसे पता लगेगा कि काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है। भाई सामने वाला इंसॉल्वेंट हो जाए, सोचिए ना, हाँ इंसॉल्वेंट भी तो हो सकता है, या फिर उसको हमने कोई प्रोजेक्ट दिया है और उसके पास रिसोर्स ही नहीं है, फेल हो गया वो रिसोर्स, नेसेसरी रिसोर्स है नहीं है, तो तो हमारा काम कर ही नहीं पाएगा। और क्या हो सकता है, कोई रेगुलेटरी रिस्ट्रिक्शन हो गया उस पर, तो काम नहीं कर पाएगा। मतलब काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर सकता है, इंसॉल्वेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मैनेजमेंट के क्या तरीके हैं, बोले आप ड्यू डिलीजेंस कीजिए और प्रॉपरली देखिए, डॉक्यूमेंटेशन कीजिए, पेपर्स देखिए, बैलेंस शीट देखिए उसके सामने वाले के। आप उसके साथ किसी एक सिंगल पार्टी के साथ ओवर कमिटमेंट मत कर दीजिए। और क्या, अपनी लिमिट, अपना रिस्क पता कीजिए कि भाई आप कितनी लिमिट तक रिस्क ले सकते हो, और आप रैपिड एक्शन लीजिए, तुरंत एक्शन लीजिए अगर वो डिफॉल्ट करने वाला। टाइम पास की थ्योरी है, और क्या बात करें, क्वेश्चन आ जाएगा कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि पॉलिटिकल रिस्क है। तो भाई करेंसी के कन्वर्जन पर रिस्ट्रिक्शन कर दिया है, ठीक है, या एसेट को जब्त कर लिया है, या फिर प्राइस फिक्स कर दिया गवर्नमेंट ने ही किसी प्रोडक्ट का कि प्राइस फिक्स है, पॉलिटिकल रिस्क है। तो कैसे, बोले आप एक काम करो, आप जब भी किसी कंट्री में पैसा लगा रहे हो तो पहले उसका रैंकिंग पता कर लो, और कंट्री का मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन क्या है वो देख लीजिए सर, मैनेज कैसे करोगे। गवर्नमेंट स्टेबल, स्टेबल, स्टेबल है कि नहीं है ये भी चेक कर लीजिए। और क्यों आप बाहर जा रहे हो, यहाँ रॉ मटेरियल का लोकल सोर्स देखो ज़्यादा अच्छा। सर ये तो टाइम पास हुआ यार। यस, इंटरेस्ट रेट रिस्क कैसे पता लगेगा कि इंटरेस्ट रेट रिस्क है, तो बोले गवर्नमेंट की पॉलिसी, इकोनॉमिक ग्रोथ, गवर्नमेंट जो एक्शन ले रही हो, और उसको मैनेज कैसे करोगे, तो बोलो क्या लिखा है, बोले इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट करके एक चैप्टर है, उसमें सब लिखा है, एफ आर ए है, कैप है, फ्लोर है, ये तो पड़ा हुआ है। और ऐसे ही किसका करेंसी रिस्क है कि नहीं है कैसे पता लगाओगे, बोले इन्फ्लेशन को देखकर, इंटरेस्ट रेट को देखकर।
गवर्नमेंट का एक्शन देखकर, नेचुरल कैलेमिटी, कैलेमिटीज और चेंज ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। और इसके लिए चैप्टर पढ़ना है फॉरेक्स, फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट, मुझे नहीं लगता कि इसकी आपको ज़रूरत है करने की, ठीक, सिंपल। आगे चले, yes, value at risk, VaR. हालांकि वार चैप्टर जिन्होंने पढ़ा है उसके लिए ये स्किप कर सकते हो, छोड़ सकते हो, वार आपके काम का नहीं। वैल्यू एट रिस्क, वार क्या होता था? वार होता था one day VaR, two day VaR. याद करो कि हमें प्लीज बता दीजिए कि एक दिन में हमारा मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है। टू डे वार कि दो दिन में हमारा मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है। कॉन्फिडेंस लेवल देखते थे, 90% कॉन्फिडेंस लेवल कि हमारा मैक्सिमम लॉस इतना हो सकता है। It means हम वार में, वार नहीं समझाने जा रहा हूं, वार आपको आता है भाई, और मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी नहीं करवाऊंगा, मैं दिख-, समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि वार क्या थ्योरी आएगा तो कैसे लिखेंगे। वार में हम कैलकुलेट करते थे, मेजरमेंट करते थे कि मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता, उसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत थी, कितने दिन का वार चाहिए मतलब टाइम, इसके अलावा स्टैंडर्ड डेविएशन भी चाहिए, स्टैंडर्ड डेविएशन, एक प्रोबेबिलिटी भी चाहिए, जेड टेबल का यूज करते थे, ये सारी चीज़ें। तो दो क्वेश्चन आ सकते हैं, एक फीचर्स, वार का फीचर्स, और एक है वार का अप्लाई कैसे करोगे, एप्लीकेशन का। तो वार के फीचर्स में सबसे पहले उन्होंने कहा component, time, one day VaR, two day VaR, confidence level 90%, 99% हम बोलते थे ना, और लॉस आपको निकालना परसेंटेज में या अमाउंट। कंपोनेंट में तीन चीज, ठीक है। इसके अलावा क्या इसमें स्टैट्स यूज होता है? यस। क्या time, yes, one day two day repeat हो रहा है। क्या प्रोबेबिलिटी यूज होता है? यस। क्या रिस्क कंट्रोल है? क्या जेड स्कोर, रिस्क को कंट्रोल करने के लिए जेड स्कोर यूज होता है? यस। अगर फीचर्स की मैं बात करूं, फीचर्स कुछ नहीं, डेफिनेटली आपको जो जो लगता है वो फीचर्स, एक तो कंपोनेंट आएगा कि यार सर इसमें टाइम चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या इसमें स्टेट्स यूज होता है? यस। क्या इसमें प्रोबेबिलिटी यूज होता है? यस। क्या इसमें जेड टेबल की जरूरत पड़ेगी? यस। बस इतना लिख दोगे तो भी बहुत, ठीक है। और दूसरा, इसको अप्लाई कहाँ करोगे? तो इसका एप्लीकेशन होता है जब आपको ये पता करना होता है कि मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है दो दिनों में, चार दिनों में, तब इसकी जरूरत पड़ती है। और उसके हिसाब से फिर हम बेंचमार्क डिसाइड करते हैं अपने परफॉर्मेंस पे कि कितना लॉस एक्चुअल में हुआ। उस बेंचमार्क हमें पता है कि यार हमारा मैक्सिमम दो दिन में दस हज़ार रुपये का लॉस हो सकता है, तो एक बेंचमार्क बन गया कि यार कितना हमें काम करना है करके।
लिमिट फिक्स हो जाती है इंडिविजुअल डीलिंग के लिए, वही सिंपल सी बात है। और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी डिसाइड होती है और एसेट मैन बैंक के एसेट मैनेजमेंट में काम आता है। हालांकि ये मैंने डिटेल में समझाया है जब मैंने आपको वार समझाया होगा, वार चेक करो कि वहाँ मैंने समझाया है आपको अच्छे से, ठीक है। तो वार से दो ही आ सकता है, एक तो आ सकता है फीचर्स और दूसरा आ सकता है एप्लीकेशन। उसका डेफिनेशन तो नहीं पूछेगा, मुझे नहीं लगता कि डेफिनेशन पूछेगा। बाकी वार में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, वो कहाँ ऑलरेडी कवर्ड है। वैल्यू एट रिस्क के क्वेश्चंस कर रहे हैं, जो चैप्टर्स है उसका मैं थ्योरी नहीं करवा रहा हूँ। तो खत्म करें रिस्क मैनेजमेंट। यस बोलो जल्दी से, टाइप ऑफ रिस्क चार, स्ट्रेटेजिक जिसमें किसका एग्जाम्पल लिखोगे, कोडेक, और किसका सैमसंग, और किसका नोकिया, ठीक है। स्ट्रेटेजिक रिस्क, दूसरा कंप्लायंस रिस्क, तीसरा ऑपरेशनल रिस्क और चौथा फाइनेंशियल रिस्क। फाइनेंशियल रिस्क के अंदर क्या क्या पढ़ेंगे, first counter party default risk, counter party risk, दूसरा interest rate risk, currency risk, और इसके अलावा पॉलिटिकल रिस्क, ठीक है। और एक कौन सा रिस्क था, एक एक भूल रहे हैं हम लोग, याद करो याद करो, पॉलिटिकल रिस्क, इंटरेस्ट, सर रट्टा मारने की आदत तो हमारी में नहीं है। हाँ सर लिक्विडिटी रिस्क, सॉरी ये तो था भी नहीं, पहले नहीं था, ये अभी ऐड हुआ है लिक्विडिटी रिस्क, ठीक है। और ये बाकी तो आप कर लोगे, ठीक है जी। तो सर इसके बाद आप कौन सा चैप्टर कर, इसके बाद हम चल रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है स्टार्टअप फाइनेंस। हाँ जी, तो अब अब एक बिल्कुल आसान सा चैप्टर जिसका नाम है स्टार्टअप फाइनेंस। आसान है पर इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आए हुए हैं थ्योरी के लिखने के लिए और बिल्कुल इजी लैंग्वेज में थ्योरी है। और इसके बाद और एक चैप्टर वो तो बहुत ही आसान है, तो पहले इसको ख़त्म करें। यस, बात करते हैं स्टार्टअप फाइनेंस की। स्टार्टअप फाइनेंस क्या चीज़ है, तो स्टार्टअप फाइनेंस से क्या लग रहा है आपको वैसे? स्टार्टअप फाइनेंस सर स्टार्टअप हमको समझता है, यस, टाइम पास मत कीजिए। तो भाई स्टार्टअप आप कर रहे हो तो सबसे पहला सवाल, क्योंकि हम फाइनेंस की बात कर रहे हैं, तो पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से होगा? कुछ इनोवेटिव वेज है क्या, कुछ नए तरीके हैं क्या पैसों का अरेंजमेंट करने का? यस, तो वो एक पॉइंट हम यहाँ डिस्कशन करेंगे, innovative way to finance startup. ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो प्लीज आप हल्के में नहीं लोगे, ठीक है सर। दूसरा क्या पढ़ना है?
दूसरा हमें ये पढ़ना है कि ठीक है जी, पैसों का अरेंजमेंट यहाँ से हो सकता है या फिर बैंक से हो सकता है या कहीं से भी हो सकता है। तो सिर्फ बोल देने से पैसे मिल जाएंगे कि मैनेजर साहब हमको पैसे चाहिए, नहीं, आपको पूरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट देना पड़ेगा जिसे हम बोलेंगे पिच प्रेजेंटेशन। पैसे चाहिए ना, तो आप प्रेजेंट शार्क इंडिया तो देख रहे हो यार, मुझे ये चैप्टर पढ़ाने नहीं चाहिए। पिच प्रेजेंटेशन किस तरह से प्रेजेंट करे कि सामने वाला जो भी पैसे लगाने वाला उत्सुक हो जाए पैसे लगाने के लिए, पिच प्रेजेंटेशन। ये मोड्स है, मोड्स। अब पैसों के अरेंजमेंट करने के मोड्स क्या-क्या हो सकते हैं? सर ये और ये एक ही है क्या? नहीं है बेटे, ये कुछ नए तरीके बोल रहा है और ये, ये काम की चीज है। अगर बोलेगा modes of financing for startup तो आपको ये बातें लिखनी पड़ेगी, ठीक है। इनोवेटिव वे बोलेगा तो ये लिखेंगे। दोनों एक जैसे लगते हैं, दोनों में पैसों का ही अरेंजमेंट करना है, पर आपको शब्दों पे जाना पड़ेगा और डिटेल में मैं जब ये पॉइंट पे आऊंगा तो मैं समझा दूंगा कि ये क्या कहना चाहता है, ठीक है। इसके अंदर हमें तीन चीजें पढ़नी है सर। सर कौन कौन सी? एक तो पढ़ना बूट स्ट्रैपिंग आता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है आपका और लंबा भी जाएगा। दूसरा एंजल इन्वेस्टर्स और तीसरा वेंचर कैपिटल फर्म। और वेंचर कैपिटल फर्म में टोटल हमें तीन चार पांच पॉइंट पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। और इसके बाद स्टार्टअप इंडिया क्या है ये समझना पड़ेगा। It means पूरा स्टार्टअप फाइनेंस हमारे चार टॉपिक से ही कवर होने वाला है, ठीक है जी। तो स्टार्ट करें बिना टाइम खराब करें। यस, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं रेगुलर क्लास जैसा नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये मेरा रिवीजन चल रहा है। अगर आपको डिटेल में समझना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे, वहाँ मेरा थ्योरी का लेक्चर डाला हुआ है, ठीक है। अभी इतना टाइम नहीं है, सिर्फ रिवाइज, रिवाइज मतलब मैं रट्टा र-, याद करवा रहा हूँ, रट्टा बोलना ठीक नहीं लगता, याद करवा रहा हूँ। चलो जी कोशिश करें। हाँ सर, तो भाई पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट है innovative, innovative ways to finance a startup. पैसों, स्टार्टअप के लिए पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से? वैसे तो कितने पॉइंट्स दिख रहे हैं, नाइन, पर अगर चार नंबर का क्वेश्चन है और ऐसे भी बच्चे का आंसर शीट मैंने देखा कि उन्होंने चार पॉइंट्स लिखा है और उनको पूरा की पूरा चार नंबर मिला है। तो अगर हेडिंग बिल्कुल सही लिखोगे और इसके अंदर का मटेरियल तो लिख सकते हो यार, पर कुछ बच्चों का ये कहना था कि नहीं सर इसके अंदर का मटेरियल भी हमें क्या लिखना है ये पता नहीं है, तो थोड़े थोड़े कीवर्ड्स मैंने दे रखे हैं। कहाँ से दे रखे? स्टडी मटेरियल, मेरी लैंग्वेज बिल्कुल नहीं है, ठीक है सर। तो चलो भाई पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से कर सकते हैं? सबसे पहला, पहले, पहले मैं समझा दूं फिर पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
सर सबसे पहला आप एक काम कीजिए, खुद का तो होगा ना आपके पास पैसे, खुद के पास पैसे है नहीं है और आप स्टार्टअप, भाई खुद के पास पैसे होना जरूरी है, खुद का सेविंग्स, उसके बिना आप बिजनेस कैसे करोगे? और जब तक अपना पैसा नहीं लगाओगे तो सामने वाले से क्या बोलकर आप पैसे मांगोगे कि प्लीज मुझे बिजनेस करना पैसे दो, तो सामने वाला पूछेगा ना भाई आप अपना कितना लगा रहे हो। अगर खुद का लगाते हो तो सामने वाले को कॉन्फिडेंस भी तो आएगा। It means personal financing, सबसे पहला पर्सनल फाइनेंसिंग। सर दूसरा बैंक के पास जाइए। सर बैंक तो नया बिजनेस है, स्टार्टअप है, उसके लिए तो पैसे देगा ही नहीं। बिल्कुल सही, बिल्कुल नहीं देगा, कोई बात नहीं। खुद की ने तो इज्जत बनाया होगा ना, आपका अकाउंट होगा किसी बैंक में काफी दिनों से होगा, थोड़ी बहुत तो इज्जत होगी आपकी। तो जो पर्सनल क्रेडिट लाइन है आपका उसको यूज कीजिए और उसके थ्रू आप बैंक से पैसे ले लीजिए। ठीक, बैंक से पैसे ले सकते हो पर खुद की इज्जत से। ठीक है सर, और कहां से पैसों का अरेंजमेंट हो सकता है? दोस्तों से मांगिए, दोस्तों से, अपने रिलेटिव से। हालांकि ये गलत है, रिश्ते खराब हो जाते हैं पैसों की वजह से, पर ठीक है दोस्तों से भी मांग सकते हैं, पर राइटिंग में भैया हम वापस करेंगे, विथ इंटरेस्ट वापस करेंगे, आप चिंता ना करो। ठीक है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो तीन पॉइंट तो हो ही गए, खुद का personal financing, personal credit line, family and friend से पैसा मांग लो। और किससे सर? बाकी लोगों से भी तो मांग सकते हैं, मांग सकते हैं, हम बैंक नहीं जा रहा है, हम ऐसा कर सकते पैसों का अरेंजमेंट। पर यार मालूम है जो पैसे देते हैं वो, अगर मुझे पचास लाख रुपए की ज़रूरत है तो पचास लाख एक साथ कोई भी नहीं देगा, तो छोटे छोटे लोन भी ले सकते हो आप लोगों से। माइक्रो फाइनेंस बोलते हैं इसको, माइक्रो लोन्स बोलते हैं। It means personal financing हो सकता है, पर्सनल क्रेडिट लाइन हो सकता है, फैमिली एंड फ्रेंड्स से हो सकता है, माइक्रो लोन्स हो सकता है। कितने हो गए? चार। ये चार भी लिखते तो काम हो जाएगा। दो website अवेलेबल है, वेबसाइट्स के थ्रू भी पैसों का अरेंजमेंट किया जा सकता है। और वेबसाइट्स में एक है पीयर टू पीयर लेंडिंग, इनकी भी बहुत सारी पीयर टू पीयर लेंडिंग एक प्रोसेस है पैसों का। ओ एल एक्स समझ देखते हो, कोई खरीदने वाला है, कोई बेचने वाला है, ऐसे ही कुछ लोग लोन, लोन देने वाले और लोन लेने वाले, ये दोनों की दोनों को मैच करवाता है कौन? पीयर टू पीयर लेंडिंग। और एक है क्राउड फंडिंग। ये website नहीं है, क्राउड फंडिंग की बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। पीयर टू पीयर लेंडिंग में बहुत सारे लोग आते हैं, किसी को पास एक्स्ट्रा पैसा तो वो इन्वेस्टमेंट करता है, लोगों को लोन देता है, और दूसरा क्या है कि जिसको पैसों की ज़रूरत है वो लोन लेता है। इसी तरह से क्या होता है, क्राउड फंडिंग में भी इसी तरह से काम होता है। तो ये दो चीज़ें आप लिखोगे, मैंने यहाँ थोड़ा थोड़ा लिख रखा, आप डिटेल में लिख सकते हो। मेन है हेडिंग्स, हेडिंग्स अच्छे से लिखना प्लीज, ठीक है जी। पीयर टू पीयर लेंडिंग और क्राउड फंडिंग।
सर इसके अलावा, इसके अलावा ये दो पॉइंट और याद रखना पड़ेगा। अच्छा है, एक होता है vendor financing. Sir vendor financing क्या है? वेंडर, मैं सप्लायर के पास जा रहा हूँ, मैं कहता हूँ सप्लायर जी मुझे ना गुड्स चाहिए, मुझे मटेरियल चाहिए, एक्चुअली रॉ मटेरियल। तो बोले ठीक है, पैसे, पैसे है नहीं है, तो उससे रिक्वेस्ट कीजिए वेंडर से, सप्लायर से कि प्लीज़ आप थोड़ा सा जो पीरियड है वो उसको बढ़ा सकते हो क्या, आ, मुझे दो महीने के लिए उधार दे दो। आप ऐसा भी कर सकते हो, डेफरमेंट कर सकते हो। दूसरा क्या कर सकते हो, जिसके पास मैं मटेरियल खरीदने जा रहा हूं प्लीज आप ही मुझे उधार दे दीजिए, प्लीज सर आप ही मुझे उधार दे दीजिए और उन पैसों से मैं आपका ही मटेरियल खरीद रहा हूं। ऐसा होता होगा सर? हाँ जी ऐसा होता। महिंद्रा फाइनेंस और महिंद्रा गाड़ी, मैंने महिंद्रा कार खरीदा है, पैसे चाहिए था, तो वहां महिंद्रा वाले ही बैठे थे भाई, बोलता हमसे ही फाइनेंस करवा लो। वाह, आप ही से पैसे लेकर उधार आप ही की गाड़ी खरीदना। बोले हाँ हमारे यहाँ तो चलता, हालांकि मैंने लिया नहीं लिया वो बात की बात, पर ये भी है वेंडर फाइनेंसिंग, ठीक। या तो सप्लायर से बोलिए पीरियड बढ़ा दीजिए, क्रेडिट पीरियड मुझे उधार दे दीजिए, या तो कहते हैं पैसे उधार दे दीजिए मैं आप ही से मटेरियल खरीद लेता हूँ, इंटरेस्ट लीजिए, वेंडर फाइनेंसिंग बोलते हैं। और एक होता है purchasing order financing. Sir purchasing order financing क्या है? परचेसिंग ऑर्डर फाइनेंस सुनो, ये हो आप, ठीक है सर, और ये है कौन? सप्लायर, ये और ये है, ये लो तीन पिक्चर मैंने बनाया। ये कौन है आपका? ये है सर हमारा कस्टमर, कस्टमर इसने ऑर्डर दिया कि हमको गुड्स चाहिए, इसने कहा जी, इसने कहा हमको गुड्स चाहिए, ये है हम, हम, हम हमारे पास ऑर्डर आ गया यार, इसको तो दो महीने के अंदर डिलीवर करना है भाई गुड्स। कहाँ से गुड्स बनाने के लिए, जो भी प्रोडक्ट है वो बनाने के लिए चाहिए मटेरियल, और मटेरियल किसके पास जाओगे? सप्लायर। और सप्लायर कहता है जी हमारे पास पैसा ही नहीं है, पैसा नहीं, सॉरी, हम पैसे चाहिए तभी आपको मटेरियल देंगे, और हमारे पास पैसे नहीं है, एक्चुअल में हमारे पास पैसे नहीं है, और ये कहता पैसा लाओ मटेरियल ले जाओ, क्या दिक्कत है। मैं बहुत दुखी हूं, मेरे पास ये ऑर्डर रखे हुए हैं, मुझे दो महीने में गुड्स बना के देना, क्या करूं? तो बेटे एक कंपनी होती है जिसका नाम होता है परचेसिंग ऑर्डर फाइनेंसिंग कंपनी। ये कहती है भाई आपके पास ऑर्डर है क्या? बोले हाँ मेरे पास तो ऑर्डर। तो बोले जाओ सप्लायर से गुड्स खरीद लो, मटेरियल खरीद लीजिए, पैसा मैं दे दूंगा, चिंता मत करो, हम इसको पैसे दे देंगे सप्लायर को, आपको टेंशन नहीं। और जैसे ही आप गुड्स बनाकर इधर बेचोगे तो ये जो पैसा है ये हमारे पास आ जाना चाहिए, बात खत्म। This is purchasing order financing. Company क्या करती है? परचेसिंग ऑर्डर एडवांस दे देती है किसको? सीधा सीधा किसको दे देती है? सप्लायर्स को, ठीक है जी।
और इसके बाद और एक क्या, फैक्टरिंग। फैक्टरिंग का मतलब होता है जो आपने गुड्स बेचा, गुड्स बेच दिया तो आपका पैसा ब्लॉकेज हो गया, वो तो दो चार महीने में मिलेगा, पैसा जो ब्लॉकेज हो गया, क्या वो जो डेटर्स है, रिसीवेबल है, उसको किसी और को ट्रांसफर कर सकते हो? हाँ, ये फैक्टरिंग है, और फैक्टरिंग भाई मैं नहीं करवाऊंगा, सी इंटर में किया हुआ बहुत। तो बात करते हैं innovative way, innovative ways to finance a startup. Innovative ways क्या हो सकता है? तैयार हो? रट्टा मारते हैं। पर्सनल फाइनेंसिंग खुद का लगाएंगे, पर्सनल क्रेडिट लाइन, ठीक है सर, दोस्तों से लेंगे, फैमिली एंड फ्रेंड्स। इसके बाद सर छोटा छोटा लोन, माइक्रो लोन्स। सर इसके बाद दो website के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू, मतलब website के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू काम हो सकता है। क्या नाम था? एक पीयर टू पीयर लेंडिंग और एक क्राउड फंडिंग। इसके बाद सर हम सप्लायर से भी तो बोल सकते हैं, वेंडर फाइनेंस। और सर कोई कंपनी है जो परचेसिंग ऑर्डर फाइनेंस और फैक्ट्री। आसान है भैया, चार भी याद हो गए ना, ठीक है सर, ये वाला काम तो हो गया। दूसरा है pitch presentation. Sir pitch presentation क्या है? पिच प्रेजेंटेशन का मतलब आप, आप जब सामने वाले के पास जा रहे हो, जिसके भी पास जा रहे हो पैसों के लिए, तो आपको भाई ऐसे खाली हाथ नहीं जाओगे, आपके पास प्रॉपर प्लानिंग होगी कि आप भाई पैसा जो हमसे ले, स्टार्टअप है एक तो एक्चुअल में, एग्जिस्टिंग बिजनेस तो है नहीं है, तो क्या किस तरह से काम करोगे, क्या बताओगे, क्या बिजनेस करने वाले हो, आप हो कौन और आपकी टीम में कौन कौन हो, सब तो बताना पड़ेगा। तो ये सब हम लिख कर देना यार, बहुत अच्छे से लिख कर दे। और काम क्या करेंगे सुनो, सबसे पहले तो भाई इंट्रोडक्शन दो, मैं, हम कौन हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, ये सब कुछ, क्या करना चाहते हैं, इंट्रोडक्शन। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद पहला काम हो गया इंट्रोडक्शन वाला। उसके बाद आप टीम के विषय में बताइए, आप अकेले हो या आपके साथ कोई और भी है। मालूम है जो पैसा लगाता है वो आप में तो इंटरेस्ट है, आपकी टीम में कौन है ये भी इंपॉर्टेंट होता है। तो यहां भी आपको काम यही करना कि आपकी टीम में कौन कौन है ये आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। टीम में कौन कौन है ये भी बता दिया, अपना भी इंट्रोडक्शन दिया, टीम में कौन कौन है ये भी बताया। इसके अलावा सर क्या करना होगा, इसके अलावा अब आपको मुद्दे की बात करनी पड़ेगी कि भाई आप क-, क्या करना क्या चाहते हो, स्टार्टअप स्टार्टअप बोल रहे, करना क्या चाहते हो। हम बताना चाहते हैं कि देखो भाई ये जो बिजनेस है, ये जो काम हो रहा है दुनिया में, कोई एक पर्टिकुलर बिजनेस, उसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रॉब्लम है, ये फेल हो सकता है फ्यूचर में, इसमें समझ, क्योंकि अपडेट नहीं हो रहा है, और इसका सॉल्यूशन हमारे पास है। तो उसको बताइए क्या प्रॉब्लम है एक्चुअल में, और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमारे पास है। अगर हम वो बिजनेस स्टार्ट कर दे तो देख लो हम बिल्कुल सक्सेस हो जाएंगे। तो दो चीजें बताइए, प्रॉब्लम क्या और सॉल्यूशन क्या। हालांकि इसमें कुछ एग्जाम्पल्स है।
एग्जाम्पल्स आपको प्रॉब्लम एक्सप्लेन करना पड़ेगा। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल लिखोगे लिखोगे क्योंकि ये कहाँ से उठाया मैंने, स्टडी मटेरियल से। बताना कि फेसबुक और ऑर्कुट पहले क्या चलता था, ऑर्कुट, ये प्राइवेसी लिखा एक्चुअल में, ठीक है। ऑर्कुट में, ऑर्कुट भी सोशल मीडिया ही था, बहुत पहले चलता था, उसमें समझता प्रोफाइल कोई भी खोलकर देखता था, this is privacy का प्रॉब्लम था, तो उसी को, उसी प्रॉब्लम का फायदा उठाकर फेसबुक बीच में आया। इस तरह से आप बताइएगा। और सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन की भाई कोई प्रॉब्लम आए तो कंपनी जो है वो कैसे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती है, जैसे फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट के साथ समस्या क्या थी ये भी बताना और उसका उन्होंने सॉल्यूशन क्या निकाला। फ्लिपकार्ट के साथ पेमेंट का प्रॉब्लम था, पेमेंट का मतलब वो क्रेडिट कार्ड से मांगते थे या डेबिट कार्ड से, कैश ऑन डिलीवरी नहीं था, तो उन्होंने इस पेमेंट का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कैश ऑन डिलीवरी स्टार्ट किया। दूसरा, जो गुड्स पहुंचाना था कस्टमर के पास वो किसी और के थ्रू पहुंचाया जाता था, ट्रांसपोर्ट सप्लाई चेन सिस्टम नहीं था, इन्होंने खुद का डेवलपमेंट किया। तो भाई ये भी बताइए कि अगर कोई प्रॉब्लम आए तो उसका सॉल्यूशन भी हमारे पास है, ठीक है। यहाँ तक ठीक है। पिच प्रेजेंटेशन चल रहा था, चार चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी है। खुद का इंट्रोडक्शन दोगे, टीम के विषय में बताएँगे, प्रॉब्लम्स के विषय में बताएँगे, फेसबुक और कुछ डाल देना, और सॉल्यूशन क्या हो सकता है वो भी बताएँगे। चार चीज़ें हो गई। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद भाई ये भी बताइए आप जिनसे पैसा उठा रहे हो कि देखो हमारा टारगेट कस्टमर कौन है, हमारा मार्केट कितना है। आप कुछ भी बोलोगे कि यार हमारा ये मार्केट, मार्केट भाई कस्टमर तो फिक्स होता है, इतने इस इतने कस्टमर से ज़्यादा हो ही नहीं सकता, आप भी मान, तो आपको ये बताना पड़ेगा कि आपका मार्केट साइज क्या है, टारगेट कस्टमर क्या है, मार्केट साइज इंपॉर्टेंट होता है, ये भी बता देंगे। उसके बाद प्रोजेक्शन बताइए कि यार प्रोजेक्शन तो लगता ही लगता है यार कि balance sheet, cash flow, income statement, इन सब का प्रोजेक्शन आपको बताना पड़ेगा। अच्छा, बहुत सारी चीज़ इस चीज़ को भी जानने में इंटरेस्टेड रहते कि भाई आपके कंपटीशन में कौन-कौन है, हालाँकि उनको भी पता होता है पर फिर भी वो आपसे भी पूछेंगे आपके कॉम्पिटिटर कौन-कौन है, तो ये पक्का बताना है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हाँ हम ही अकेले, ऐसा नहीं चलेगा, आपके कॉम्पिटिटर में कौन-कौन। और इसके बाद बिजनेस के विषय में प्रॉपर बताइए, purpose, process, target customer, strategy वगैरह, ये सब कुछ बताओगे। तो टोटल मिलाकर पिच प्रेजेंटेशन में कितने पॉइंट्स लिखना है, आठ। याद करें, आप भी तैयार हो तो सामने खड़े हो जाओ। यस, देखिए कौन कौन सा, पहला इंट्रोडक्शन खुद का, टीम का, प्रॉब्लम बताइए, उसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है। इसके अलावा टारगेट कस्टमर्स मतलब मार्केट साइज वगैरह बताइए कितने हो गए, पाँच। इसके अलावा projection, income statement, cash flow, balance sheet, इन सब का प्रोजेक्शन। इसके अलावा कॉम्पिटिटर कौन है ये बताइए, और इसके अलावा बिजनेस प्रोसेस, बिजनेस मॉडल क्या होगा ये बताइए। आसान।
भगवान करे आपको आठ पॉइंट याद हो जाए, मुझे नहीं लगता कि हो पाएगी आपको, तो चार भी अगर याद रहे, चार पांच भी याद रहे तो thank God. अगर पूरे याद है तो भैया पूरे लिख देना सर, चाहे इसका हो चाहे इसका, भले चार नंबर पर याद नहीं रहते हैं, पर कुछ भी नहीं लिख सकते। हेडिंग में अगर गड़बड़ करोगे तो वो नंबर काट लेगा। हेडिंग्स बिल्कुल सही लिखोगे, इसके अंदर का भी कुछ भी मत लिख देना, मैंने कीवर्ड्स डाल रखा उसी को, उसी पॉइंट को बड़ा करके लिख देना, ठीक है। तो दो चीजें हो गई। तीसरा, modes of financing for startup, ये इंपॉर्टेंट है। इनोवेटिव वेज पूछेगा तो वो नौ पॉइंट। अब बोलेगा modes of financing for startup, तीन बताया उन्होंने, बूटस्ट्रैपिंग बताया, एंजल इन्वेस्टर्स बताया और वेंचर कैपिटल फंड बताया, या फंड होना चाहिए, वेंचर कैपिटल फंड, ठीक। अगर फिर से बोल रहा हूं, पूछेगा modes of financing for startup तो तीन लिखना पड़ेगा, बूटस्ट्रैपिंग, एंजल इन्वेस्टर्स और वेंचर कैपिटल फंड। क्या होता है bootstrapping, one by one discuss करेंगे। सर जी ऐसा है, सुनोगे ध्यान से मेरी बात को, आप बिजनेस स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले आपको किस किन चीजों की जरूरत पड़ेगी? सर मशीनरी वगैरह, फिक्स एसेट्स वगैरह, सबसे पहला तो सबसे ज्यादा पैसा हमारा इसी में जाता है, फिक्स एसेट्स वगैरह। इसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। स्टार्टअप कर रहे हो, कहां से लाओगे ये पैसा? बूटस्ट्रैपिंग का मतलब है कि हमें किसी बैंक वैंक किसी से पैसे उधार लेने की जरूरत नहीं है। हम या तो अपने ही पैसों से काम कर ले, या तो जो हमारा रेवेन्यू आने वाला है बिजनेस से उन्हीं पैसों में पूरा अरेंजमेंट कर ले। हमें बाहर से भैया डेट नहीं चाहिए, डेट चाहो, डेट लोगे तो फंस जाओगे, डेट चाहिए नहीं, किसी का पैसा नहीं चाहिए, ना डेट का ना इक्विटी का। हम अपने ही फाइनेंस से, अपने ही बिजनेस के रेवेन्यू से फाइनेंस कर लेंगे। वाह, ये भी एक तरीका, बूटस्ट्रैपिंग, किसी की हेल्प नहीं, खुद से पूरा करेंगे, खुद से। कैसे करोगे पूरा? तो बोले मशीनरी कहां से खरीदोगे, है पैसे आपके पास थोड़े बहुत होंगे तो उससे तो मशीनरी आने से नहीं। हमने कहा बता रहे हैं ना, खरीदने की अपेक्षा लीज पर ले लेते हैं, दिक्कत क्या है, क्यों खरीदे? खरीदेंगे तो लमसम पैसा जाएगा आज ही, लीज पे ले लो ना भाई, उधार किराए पे ले लो, दिक्कत क्या है। और उस किराए ले लिया किराए से, और जो रेवेन्यू जनरेट करेंगे उससे लीज का पेमेंट किया कर, कर दिया करना, बात खत्म। एक तरीका। तो आपका क्या फिक्स एसेट्स की समस्या खत्म हो जाएगी? यस। आप क्या कीजिए, आप इक्विपमेंट को किस पे ले लीजिए, लीज पर ले लीजिए, बात खत्म हो जाएगी।
वाह सर बहुत अच्छे, ठीक है सर, मशीनरी वगैरह तो अरेंजमेंट कर लिया। अब भाई सर इसके लिए लगेगा रॉ मटेरियल वगैरह, स्टॉक्स वगैरह, इसका क्या करोगे बोलो ना, इसका क्या करोगे? सप्लायर के पास जाइए, ठीक है, हाथ जोड़ के विनती कीजिए कि प्लीज उधार दे दो, करना पड़ेगा ऐसा, आप प्लीज हमें उधार दे दीजिए दो महीने के लिए, चार महीने के लिए, जो पैसा जो बेचेंगे और उससे जो पैसा आएगा हम आपको चुका देंगे। हो गया स्टॉक, मटेरियल की भी व्यवस्था हो गई। सर ट्रेड क्रेडिट बोलते हैं, सप्लायर से रिक्वेस्ट कीजिए या फिर आप क्या कीजिए फर्स्ट ऑर्डर को क्रेडिट बेसिस पे लेने के, इसके लिए आपका कम्युनिकेशन स्किल वगैरह बहुत अच्छा होना चाहिए तभी काम होगा, ठीक है। ठीक है, तो हो गया स्टॉक का भी अरेंजमेंट हो गया। हम क्या सीख रहे हैं, हम बूटस्ट्रैपिंग, हम अपने ही रेवेन्यू से फाइनेंस कर रहे हैं, ठीक है सर, दो चीज़ तो हो गया। अब सर आपके पास मटेरियल भी आ गया, आपने बना भी लिया, अब बेचोगे, बेचोगे तो कैश में बेचोगे क्या? कैश में आजकल बिजनेस चलता नहीं है, तो उधार बेचोगे, उधार बेचोगे सर तो पैसा तो फंस गया ना आपका, आप नहीं समझ रहे हो, उधार बेचोगे तो डेटर्स, और डेटर्स में पैसा फंस गया, अब कैसे आएगा पैसा? अब फिर फिर जाओगे आप सप्लायर के पास तो वो तो भगा देगा आपको, है ना बेटे तरीका उसका भी। डेटर्स को भी हम बेच देंगे किसी और को, जिसको क्या बोलते हैं फैक्टर्स, फैक्टरिंग तो पड़ा हुआ है, वहां से पैसे आ जाएंगे। ओहो, मतलब क्या factoring, yes account receivable of business are sold, इसको तो मुझे समझाने की जरूरत नहीं, हो गया काम, बड़ा आसान है, बूटस्ट्रैपिंग। फिर से modes of financing for startup बोलेगा तो सबसे पहले बात करेंगे बूटस्ट्रैपिंग की। बूटस्ट्रैपिंग आता है एग्जाम में, बूटस्ट्रैपिंग एक्चुअल में क्या है, हम अपने ही सोर्सेस या अपने जो ऑपरेटिंग रेवेन्यू है उसी से फाइनेंस कर रहे हैं, और तीन तरीके हैं उसके। एक trade credit line, trade credit बोल रहा हूं सॉरी, दूसरा क्या हो सकता है फैक्टरिंग, तीसरा क्या हो सकता है लीजिंग। आसान। इसके बाद किसकी बात हो रही है, एंजल इन्वेस्टर्स। मोड्स में बूटस्ट्रैपिंग, उसके बाद एंजल इन्वेस्टर्स। एंजल इन्वेस्टर्स होते कौन है? एंजल इन्वेस्टर्स वो होते हैं जो अर्ली स्टेज पे, जो मैं स्टार्टअप ही कर रहा हूँ, उस पे वो हम लोगों को खुद का पैसा जो उन्होंने सेविंग कर रखा वो इन्वेस्टमेंट करते हैं। एंजल इन्वेस्टर्स छोटे छोटे, ऐसा नहीं है कि बहुत से छोटे इन्वेस्ट करते हैं, और उनका जो पार्टिसिपेट करते हैं वो इक्विटी में पार्टिसिपेट करते हैं, वो खुद exchange for honour of equity या convertible debts. Invest in small startup in early stage.
और खुद का पैसा यूज करते हैं, यूज their own money. किसी ठीक है सर, तो एंजल इन्वेस्टर्स के विषय में और डिटेल में पढ़ना तो वो तो स्टडी मटेरियल से पढ़ सकते हो, पर एंजल इन्वेस्टर्स पे लिखने के लिए आएगा तो फिर तो पैराग्राफ चाहिए हमको, पर आएगा modes of financing for startup तो बहुत ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। तीन लिखोगे, bootstrapping, angel investors, venture capital. Bootstrapping में ये तीन पॉइंट तो लिखेंगे, एंजल इन्वेस्टर्स में थोड़ी सी कहानी लिख दीजिएगा, और वेंचर कैपिटल फंड ये तो बहुत बड़ा है। सर वेंचर कैपिटल फंड ये होते क्या है? एंजल इन्वेस्टर्स के जैसे ही है, पर वेंचर कैपिटल जो है वो होते बड़ी बड़ी बैंक्स, बहुत बड़े बड़े लोग, बैंक्स तो नहीं बोल रहा हूँ, ट्रस्ट होता है। वो लोग क्या करते सुनना ध्यान से, उनके पास वैसे लोगों का पैसा रहता, उस फंड को, वेंचर कैपिटल फंड, उस फंड को इन्वेस्टमेंट करते स्टार्टअप में। Investment vehicle that manage fund of investment, they finance in, और कौन से स्टार्टअप में बोले rapidly growing company, rapidly growing company. तो समझ के ऐसे अर्ली स्टेज पे एंजल इन्वेस्टर जैसे काम नहीं कर सकते, ये बहुत रिसर्च करके सोच समझ कर ऐसी कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं, और वो भी अर्ली स्टेज पे नहीं, थोड़ा सा एडवांस लेवल पे काम हो चुका है तब करते हैं, और ऐसी कंपनी में जो स्पीड से ग्रो होती है। बदले में इनको भी इक्विटी ही चाहिए, बदले में इनको भी इक्विटी ही चाहिए, लेकिन ये बीच में दखल भी देंगे। ऐसा नहीं है कि आपको पैसा दे दिया, पैसा दे दिया, पैसा देने से बात नहीं है। वेंचर कैपिटल में वो लोग दखल भी देते हैं, वो पार्टिसिपेट भी करते हैं, वो आपको एडवाइस भी करेंगे, मदद करेंगे आपकी बिजनेस में। This is venture capital firm. ये पैसे देके छुटकारा एंजल इन्वेस्टर्स, लेकिन ये आपकी मदद करेंगे, हेल्प करेंगे। हेल्प लगेगी, ऐसा नहीं कि नहीं लगेगी आपको, लॉन्ग टर्म के लिए पैसे लगाते साहब ये लोग, और हेल्प लगेगी। आपको आईपीओ लाना है, ये बोलते हैं हमको एक्सपीरियंस है भाई, वेंचर कैपिटल फंड है, हमको सब एक्सपीरियंस है। आपको किसी कॉन्टेक्ट है, कहीं कि-, किसी सप्लायर से गुड्स चाहिए, वो सप्लाई क्या करे, तो इनके जबरदस्त कॉन्टेक्ट होते हैं लोगों से, बोले हम है ना, क्यों टेंशन ले, हम हेल्प करने को तैयार है, वेंचर कैपिटल फंड। पर ये बदले में आपसे इक्विटी लेंगे और लमसम लेंगे। तो तीन चीजें मैंने बताया modes of financing for startup में, bootstrapping, angel investors, venture capital fund. पर वेंचर कैपिटल फंड पे बहुत बड़ा चैप्टर है, तो इस पे वो स्टोरी पूछ सकता है, इस पे वो क्वेश्चन पूछ सकता है। तो वेंचर कैपिटल फंड में सबसे पहला जो बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स। वेंचर कैपिटल फंड से पैसे लेने में हमें क्या फायदा, एडवांटेज। वेंचर कैपिटल फंड पैसा कब लगाता है, stages. Venture capital investment process क्या होता है और स्ट्रक्चर क्या है। It means total venture capital हमें एक, दो, तीन, चार, पांच भागों में डिस्कशन करना है।
सबसे पहले बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स की, वेंचर कैपिटल फंड का कैरेक्टर। ये याद करना, पॉइंट एज it is लिखना, इधर उधर करोगे तो दिक्कत हो जाएगा। सबसे पहले क्या ये लंबे समय के लिए पैसे लगाते हैं? यस, इनको पहले से पता होता कि लंबे समय के लिए पैसे लगा रहे हैं, ठीक। तीन से दस साल लिखा हुआ है उसमें स्टडी मटेरियल आपके, ठीक। तीन साल से ऊपर के लिए ही पैसा लगाते हैं, दस साल तक। लिक्विडिटी, लिक्विडिटी का मतलब मैं हूँ वेंचर कैपिटल फंड, मैंने किसी स्टार्टअप में पैसा लगाया, बदले में मुझे पेपर इक्विटी मिल गया, जो भी मिल गया, ये पेपर मिल गया, इक्विटी मिल गया। क्या इसको मैं किसी को बेच सकता हूँ? बड़ा मुश्किल होता भाई। मैंने जो इन्वेस्टमेंट कर रखा वो इन्वेस्टमेंट किसी और को ट्रांसफर बड़ी मुश्किल से होता, क्योंकि आपने रिस्की कंपनी में पैसा लगा रखा है, स्टार्टअप जिसका पता ही नहीं है, ठिकाना नहीं। तो क्या लिक्विडिटी लेस होता है? यस, लेस लिक्विडिटी। रिस्क कोई शक नहीं है, हाई होना है, और ये भी इक्विटी में पार्टिसिपेट करते हैं। तो चार चार कैरेक्टरिस्टिक लिखना पड़ेगा। फर्स्ट, लंबे समय के लिए, दूसरा हाई रिस्क की है, हाई रिस्क की है, तीसरा लेस लैक ऑफ लिक्विडिटी है, और चौथा ये पार्टिसिपेट करते हैं, इक्विटी पार्टिसिपेट। हमें वेंचर कैपिटल फंड से पैसे लेने में फायदा क्या है? फायदा देखो क्या है भाई साहब, एक तो लंबे समय के लिए तो हमको टेंशन है नहीं है, ठीक है सर। दूसरा क्या है? दूसरा है क्या है, ये रिस्क में, रिवार्ड में, रिस्क में, दोनों में पार्टिसिपेट करेंगे, इक्विटी पार्टिसिपेट है तो हमारा वो भी टेंशन खत्म। तीसरा ये हमें हेल्प करेंगे, एडवाइस देंगे, यस एडवाइस करेंगे ना यार, ये काम इनका कॉन्टेक्ट होता तो उसमें हेल्प करेंगे। फर्दर हमें पैसों की जरूरत पड़ेगी तो भाई इन्हीं का तो बिजनेस है, तो प्लीज़ करो कुछ, तो वो हेल्प भी करेंगे। और आईपीओ आईपीओ लाना तो इनको तो एक्सपर्ट नॉलेज होता है वेंचर, तो ये वो भी करेंगे। तो ये सब लिखा हुआ है। लॉन्ग टर्म के लिए होता है एक तो, और शेयर करता बोथ रिस्क एंड रिवार्ड। क्या इनका प्रैक्टिकल एडवाइस हमारे काम आ सकता है? यस। इनका कॉन्टेक्ट होते हैं बहुत सारे एरिया में पक्का पक्का, और ये additional round of funding, funding और चाहिए तो ये अरेंजमेंट कर सकते हैं और आईपीओ में हेल्प कर सकते हैं। याद हो जाएगा। यस, एडवांटेज है वेंचर कैपिटल फंड्स, कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया, एडवांटेज हो गया। आगे चले, ठीक है सर। वेंचर कैपिटल फंड जब पैसा लगाता है तो स्टार्टअप में कब पैसा लगा सकता है, बिजनेस में कब पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकता है, तो ये तो स्टेजेस बोले वो या तो यहाँ भी इन्वेस्टमेंट कर सकता है, या तो यहाँ भी, या तो यहाँ भी, या तो यहाँ भी, या तो यहाँ भी, या तो यहाँ भी। तो टोटल मिलाकर छह स्टेजेस बताया है। वैसे यहाँ से क्वेश्चन आने की उम्मीद थोड़ी सी कम है, पर पढ़ो भाई, जब कर रहे हो तो पूरा ही कर लेते हैं। पहला सीड मनी।
बिल्कुल शुरू में जब रिसर्च, न्यू आइडिया या रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम ही चल रहा था ना, आपके, आपने सोचा ही था, रिसर्च ही चल रही थी, तभी हम वेंचर कैपिटल के पास गए। हमने कहा पैसा लगाओगे, और सुनो बहुत लंबे समय के लिए लगाना पड़ेगा, दस साल, सात से दस साल तक तो आप भूल ही जाओ। तो तब अगर वो पैसा, this is बिल्कुल इनिशियल स्टेज जिसको आप बोलते हैं सीड मनी, बीज, अच्छा सीड मनी, तब पैसा लगा सकते हो रिसर्च एंड डेवलपमेंट। हो सकता है आप वहां लगाने में इंटरेस्टेड नहीं हो, तो दूसरा स्टेज होता है स्टार्टअप, वहां पैसा लगा लीजिए। रिसर्च का काम पूरा हो चुका है sir, marketing and product development का काम है, आप फिर पहुंच गए भाई, बोले अब तो लगा दो, रिसर्च हो गया है, पर कम से कम पाँच साल, सात आठ साल भूल जाना। ये लिमिट स्टडी मटेरियल से उठाए, जरूरी नहीं है कि आप ये लिखो। इसको बोलते हैं स्टार्टअप। पहला सीड मनी, रिसर्च वाला काम, दूसरा startup, marketing and product development वाला काम। हो सकता है वहां ना लगाओ तो फिर हम आगे बढ़ गए, हम अब सेल्स और मैन्युफैक्चरिंग पे ध्यान देने लगे। फर्स्ट राउंड बोलते हैं सेल्स एंड मैन्युफैक्चरिंग, वहां पैसा लगा सकते हो, वहां थोड़ा जल्दी पैसा आपको मिल जाएगा वापस। उसमें सेकंड राउंड पे आ जाए जहां हमें वर्किंग कैपिटल की जरूरत पड़ेगी, वहां लगा तो अब तुम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं ना भाई। या फिर थर्ड राउंड पे आ जाइए, आप मार्केट एक्सपांड, दूसरी नई प्रॉफिटेबल कम, प्रॉफिटेबल कंपनी खरीदने वाले हो, वहां तो फटाफट से पैसा वापस मिल जाएगा। या फिर आप फोर्थ राउंड पे आ जाइए जहां आप आईपीओ लाने वाले हैं, तब पैसा लगा दीजिए। It means venture capital यहाँ कहीं भी किसी भी स्टेजेस में पैसा लगा सकता। पहला seed money, research and development वाला काम, दूसरा स्टार्टअप प्रोडक्ट डेवलपमेंट वाला काम, तीसरा first round sales and manufacturing वाला काम, चौथा सेकंड राउंड वर्किंग कैपिटल, पांचवा न्यू कंपनी को एक्वायर करना और छठवां आईपीओ लाना है। ठीक, ये लिमिट लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये क्या हो गया स्टेजेस। ठीक है सर, आगे चले। Yes, venture capital investment process क्या होता है? अब वेंचर कैपिटल में हम तैयार हो चुके हैं उनसे पैसे लेने के लिए, और वेंचर कैपिटल भी तैयार हो चुका है पैसे लगाने के लिए। अभी तैयार नहीं हुआ, हम पहुंच रहे हैं वेंचर कैपिटल फंड के पास, वेंचर कैपिटल के पास कि प्लीज हमें स्टार्टअप करना है तो प्लीज पैसे चाहिए। तो आप सीधा जो मेन है उनके पास नहीं जा सकते, उनके एम्प्लॉयज होते हैं, उनके इंटरमीडिएट होते हैं, उनके पास जाके पहले बात करना पड़ेगा। आप पहुंचे, इसको बोलते हैं डील ओरिजिनेशन। ठीक है, आप गए तो उन एम्प्लॉयज को पहले ही बता दिया जाता है, पहले ही गाइडलाइन होती कि देखो जी हमको IT sector में पैसा नहीं लगाना, उनकी गाइडलाइन हो सकती। हमें बस इन इन सेक्टर्स में ऐसे ही स्टार्टअप आए जो IT sector वाले ना हो तो चलो हम पैसा लगाना। और इन स्टेज, स्टेज नंबर वन पे हम कभी पैसा नहीं लगाएंगे, गाइडलाइन हो सकती है हर एक, हमें स्टेज, स्टेज नंबर थ्री से काम करना है, ऐसा भी हो सकता है।
तो फर्स्ट जब डील ओरिजिनेशन होगा तो आपको जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके उनसे बात करना पड़ेगा और उनसे बात करके पहले काम क्या करना पड़ेगा, उनकी जो गाइडलाइन है उसके अंतर्गत आप आते हो कि नहीं आते हो। ठीक है sir, sector stages, promoters, turnover क्या होगा, ये सब डील ओरिजिनेशन वहाँ से स्टार्ट हो गया, एम्प्लॉय से बात हो गया, हो गई बात। अगर वो सब आप उनकी गाइडलाइन आपने फॉलो कर लिया, वो जो चाहते वो फाइनल हो गया, तो फिर होगा स्क्रीनिंग वाला काम। और स्क्रीनिंग हाई लेवल कमेटी करती है। स्क्रीनिंग तो आप समझते हो, पूरी तरह से प्रॉपर जो डील ओरिजिनेशन हुआ वो सारी चीज़ें चेक करेगा। एक बार स्क्रीनिंग हो गई और यहाँ से भी अप्रूवल मिल गया कमेटी से, पहला डील ओरिजिनेशन हुआ, उसके बाद स्क्रीनिंग हुआ, उसके बाद फिर आपका ड्यू डिलीजेंस होगा। ड्यू डिलीजेंस का मतलब तो आपको पता है कि आपने जो कहानी बता रखी हमारा ये है, ये टर्नओवर होगा, तो भाई पेपर चाहिए, वेरीफाई करेंगे हम, उसी के बाद तो आगे बढ़ेंगे। तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ड्यू डिलीजेंस होगा और आपके पेपर्स को वेरीफाई कर लिया गया वो भी ओके है। उसके बाद डील स्ट्रक्चर होगा कि भाई ठीक है, अब वेंचर कैपिटल से हो जाए बात, क्या चाहिए, कितना परसेंटेज, हम कितने परसेंटेज में कितना पैसा लगाने को तैयार है, ये सब काम होगा डील स्ट्रक्चर। तो टोटल मिलाकर अभी कितने पॉइंट पढ़ लिए, क्या पढ़ क्या रहा, वेंचर प्रोसेस क्या होगा, पहला डील ओरिजिनेशन होगा, हो गया, उसके बाद स्क्रीनिंग होगा, हो गया, उसके बाद ड्यू डिलीजेंस होगा, यस, फिर डील स्ट्रक्चर तैयार होगा, उसके बाद पोस्ट इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी क्या होगा ये भी बताना कि बोर्ड जो है उसमें ये पार्टिसिपेट करेंगे और क्या होगा और हम बाहर कैसे निकलेंगे। पाँच साल सात साल जब पैसा हमने इन्वेस्ट करा, सात साल बाद आपका प्रॉफिट आना स्टार्ट होगा। तो जो शेयर आज दो दो रुपए के हिसाब से खरीदा होगा, दस दस रुपए, वो शेयर दो दो हजार का हो सकता है। तो फिर हम उन शेयर्स को क्या थर्ड पार्टी को बेच सकते हैं, वेंचर कैपिटल को बाहर निकलना भाई उनका काम ही है, उनका काम खत्म हो चुका है। या फिर हम प्रमोटर खुद हमसे क्या बाईबैक कर लेंगे इसको, तो हम किस तरह से एग्जिट प्लान क्या होगा ये भी बताना पड़ेगा। तो क्या होगा वेंचर कैपिटल प्रोसेस में, सबसे पहला डील ओरिजिनेशन, उसके बाद स्क्रीनिंग, उसके बाद ड्यू डिलीजेंस, उसके बाद डील स्ट्रक्चर होगा, पोस्ट इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी हो, एग्जिट प्लान खत्म। Last structure of venture capital fund in India, ये आप प्लीज उससे पढ़ लोगे, आपको आपके पास जो स्टडी मटेरियल इस पर हल्का हल्का मैंने बताया कि दो फंड होते हैं, एक डोमेस्टिक होता है और एक ऑफशोर, स्टोर नहीं है ऑफशोर है, ऑफशोर का मतलब विदेशी। डोमेस्टिक वेंचर कैपिटल फंड जो है उसमें पैसा कौन लगा सकता है, डोमेस्टिक लोग, यही इंडिया वाले पर्सन लगा सकते हैं, डोमेस्टिक व्हीकल हो सकता है। हाँ, सेपरेट इन्वेस्टमेंट एडवाइजर होता है इंडिया का जो देखता है इन्वेस्टमेंट किस तरह से करना है। पर डोमेस्टिक जो फंड है उसमें पैसा सिर्फ डोमेस्टिक लोगों का लगेगा इंडिया के।
ऑफशोर का क्या हो गया है? विदेशी। तो इसमें भी एक तो ऑफशोर स्ट्रक्चर होता है और यूनिफाइड स्ट्रक्चर होता है। पैसा ऑफशोर है मतलब बाहर वालों का लगेगा, इसमें सिर्फ बाहर वालों का पैसा लगेगा। इन्वेस्टमेंट व्हीकल आउटसाइड इंडिया रहेगी और मैनेज्ड बाय ऑफशोर मैनेजर करेगा, सिर्फ बाहर वालों का। पर ऐसा फंड जिसमें इंडिया वालों का भी पैसा लगे, बाहर वालों का भी पैसा लगे, इसको बोलते हैं यूनिफाइड स्ट्रक्चर। तो दो स्ट्रक्चर है, डोमेस्टिक और ऑफशोर फंड। डोमेस्टिक में सिर्फ यहीं के लोगों का, ऑफशोर में बाहर के लोगों का, अगर ऑफशोर है तो, पर उसमें यूनिफाइड है तो दोनों जगह का पैसा लग सकता है। बाकी डिटेल में आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसमें बड़ी सारी बारीक बारीक पॉइंट है जो डिस्कशन करना है, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने लेक्चर दे रखा है थ्योरी का, वो कर लीजिएगा। ठीक है जी, तो खत्म हो गया। क्या किस बात क्या कर रहे थे हम? Venture capital fund. Venture capital fund में सबसे पहले क्या पढ़ा था? कैरेक्टरिस्टिक्स। टोटल मिलाकर कितना? चार, एक दो तीन चार। लॉन्ग टर्म के लिए लेस ऑफ लिक्विडिटी है, हाई रिस्क है और इक्विटी। एडवांटेज आपको पता है। फिर क्या पढ़ा था? स्टेजेस, ये दिख रहा है आपको, प्रोसेस क्या होगा और कितने टाइप के फंड हो गए। लास्ट पॉइंट पढ़ रहे हैं हम लोग और वह है स्टार्टअप इनिशिएटिव। आपको पता है कि स्टार्टअप इंडिया, आपको एक बात याद, याद रखना, ये न्यू स्टडी मटेरियल के सबसे ओल्ड में कुछ अलग था। तो जो स्टार्टअप इंडिया है उसको गवर्नमेंट ने बड़ी सारी छूट दे रखा टैक्स में, तो बहुत सारी, बहुत सारा एग्जेम्पशन है। तो हर कोई ये बोल सकता ना कि यार हम भी तो स्टार्टअप है, प्लीज गवर्नमेंट हमें भी तो छूट दे दीजिए, कुछ कुछ फायदे हमारे लिए तो हमें दीजिए ना। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया कि भैया स्टार्टअप हम आपको नहीं मानेंगे, स्टार्टअप के लिए कुछ क्राइटेरिया है, अगर वो क्राइटेरिया फुलफिल होते हैं तभी आपका स्टार्टअप है। अच्छा, तो बोले क्या है? बोले स्टार्टअप कौन कर सकता है? बोले या तो आप प्राइवेट लिमिटेड होना चाहिए, या एलएलपी होना चाहिए, या पार्टनरशिप फर्म, और आपका इनकॉर्पोरेशन कई सालों पहले से इनकॉर्पोरेशन हो चुका है, ऐसा नहीं चलेगा, दस साल पहले पहले आपका इनकॉर्पोरेशन हो, दस ही साल होना चाहिए। चार साल है तो भी आपको हम स्टार्टअप मान लेंगे, लेकिन अगर बारह साल हो गए तो आपका खेल खत्म, दस साल। और बोले इतना ही नहीं, आपका टर्नओवर भाई सौ करोड़ से ऊपर नहीं होना चाहिए, वन हंड्रेड करोड़ से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर सौ करोड़ से ऊपर है तो भैया आप काहे का स्टार्टअप, आप तो बड़ी कंपनी है, हम तो छोटी स्टार्टअप की बात कर रहे हैं। दस साल ही और सौ करोड़ याद रखना। और आपका जो काम है वो इनोवेशन, डेवलपमेंट और इम्प्रूवमेंट, एम्प्लॉय जनरेशन वाला काम होना चाहिए, तो ठीक है कर लोगे। ये दो लिमिट याद रखना, दस साल और सौ करोड़। हाँ, लेकिन अगर आपने कोई बड़ा सा बिजनेस है, बड़ी सी कंपनी, उसको स्प्लिट कर दिया और बोले देखो अभी तो दस ही साल हो रहा है, बोले ये नहीं चलेगा, बोले split reconstruction of existing business, इसको आप स्टार्टअप नहीं मानेंगे। ठीक है, तो आ सकता है यहाँ से भी थ्योरी। दो लिमिट याद रखना जरूरी है, एक है दस साल और एक है सौ करोड़। ठीक, सौ करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर नहीं, दस से, दस साल से ज़्यादा, दस साल से ऊपर का इनकॉर्पोरेशन है, दस साल से कम ही होना चाहिए इनकॉर्पोरेशन।
तो क्या कहानी खत्म हो चुकी है सारी? यस। क्या ये आपको याद करना पड़ेगा? यस, प्लीज़ प्लीज़। अगर चार नंबर का एक क्वेश्चन और आ रही है, एक क्वेश्चन तो चुक नहीं सकता, एक क्वेश्चन भी आता है ना भाई, लाइफ बन जाएगी। चार नंबर मायने रखते, एक नंबर मायने रखते तो चार नंबर। अगला चैप्टर उठा ले, financial policy and strategic policy. आपका जो स्टडी मटेरियल है उसमें फर्स्ट चैप्टर है और वो तो इतना सिंपल है यार, उसमें मेरी ज़रूरत ही नहीं है, चाहो तो आज भी लेक्चर बंद कर दो, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, करते हैं जी। थ्योरी का लास्ट टॉपिक और सिंपल सिंपल इसलिए मैंने पहले भी कहा कि अब ये चैप्टर खुद से भी कर सकते हो, बिल्कुल ही सिंपल है। मैंने रेगुलर क्लास में करवा भी नहीं रखा था, पर चलो ठीक है, रिवीजन मेरे हिसाब से। तो स्टार्ट करें बिना टाइम खराब करें। यस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस इस चैप्टर से कम आते हैं, ठीक है सर। तो बात करते हैं financial policy and strategic management. नाम है फाइनेंशियल पॉलिसी। टेक्निकल कोई भी थ्योरी नहीं है, सब सिंपल सिंपल थ्योरी है। तो एक बार डिस्कस करें कि क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले तो स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल डिसीजन क्या होता है ये हमको पढ़ना पड़ेगा। एग्जाम में आ सकता है स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल डिसीजन क्या होता है भाई, इसके फंक्शन क्या है, इसके की डिसीजन क्या है, ये सब कुछ पूछ सकता है। तो पहला जो टॉपिक रहेगा वो हमारा वही चलेगा, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल डिसीजन। दूसरा स्ट्रेटेजी आप बताइए, और स्ट्रेटेजी कब बनाना है, बोले हराई डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे, डिफरेंट डिफरेंट हायरार्की लेवल पर उसने कहा कि आप स्ट्रेटजी बताइए। ठीक है सर। सर हायरार्की लेवल मतलब मतलब corporate level strategy, business unit level strategy, ये सब बाद में समझेंगे। स्ट्रेटजी किस तरह से बनाई जाती है अलग अलग लेवल पे, ठीक है सर। फाइनेंशियल प्लानिंग क्या होती है, ये एक थ्योरी आ सकता है। एक आता कि भाई फाइनेंशियल जो प्लानिंग है उसके फेज कितने होते हैं, इंटरफेस, फर्स्ट फेज में क्या होता है, सेकंड फेज में, ये समझेंगे। उसके बाद बोले बैलेंस करना है किसको, आपके फाइनेंशियल गोल को और ग्रोथ रेट को, इसको बैलेंस किस तरह से किया जाएगा, फाइनेंशियल गोल और ग्रोथ रेट समझाऊंगा ये। तो सबसे पहले सर पहले क्या पढ़ रहे हैं, पहले financial policy and corporate strategy start कर रहे हैं। टोटल मिलाकर एक दो तीन चार पाँच पॉइंट है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है तो याद तो करना पड़ेगा। एग्जाम में क्वेश्चन इसके कम आए हैं पर आए तो हैं। ठीक है सर, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले, सबसे पहला क्वेश्चन, Strategic financial decision making frame. Decision making क्या होता है sir? Strategic financial decision making. साहब सबसे पहले तो ये बताइए कि स्ट्रेटजी जो बनाते हो, ये जो फाइनेंसिंग डिसीजन करते हो, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इंट्रोडक्शन। अगर मैं कहूँ सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा साहब कि जो डिसीजन मेकिंग है वो, वो होती है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन के लिए। टारगेट तो वही होता है कि वेल्थ क्रिएशन करना है, ऑप्टिमल मिक्स करना, ऑप्टिमम करना इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी को, डिसीजन मेकिंग है, ठीक है। और इसके अलावा क्या है, आपका रिटर्न क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। जो फंड है, फंड वो भी शॉर्ट सप्लाई में है, आपके पास पैसा बहुत सारा थोड़ी ना कि आप, अ, इन्वेस्टमेंट कर देंगे, तो उसका भी जो एलोकेशन है वो ऑप्टिमम होना चाहिए। It means इन्होंने कहा कि साहब है क्या आखिर फाइनेंशियल जो है, फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग है क्या? कुछ नहीं है, बड़ा सिंपल है कि साहब हमारा वेल्थ मैक्सिमाइज होना चाहिए और हमारा जो ऑप्टिमल जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है वो मैक्सिमम टारगेट है। ये टोटल थियोरेटिकल है, इसलिए थोड़ा समझाने में मुश्किल होगी, ये तो आप याद कर सकते हो। सबसे बड़ी बात यह फंडामेंटल इसेंशियल ऑफ बिजनेस, ये आपको लिखना पड़ेगा कि भाई बिजनेस लेवल पर सबसे पहले कौन-कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट होती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटजी बनाइए, दूसरा उस स्ट्रेटजी जो बनाए जो भी कर रहे हो उसके लिए पैसा, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, और क्या होना चाहिए, मैनेजमेंट टीम, नाम है ना स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो अगर मैं कहूँ कि strategic, strategic financial decision making में पूछेगा वो, तो सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट करोगे? सबसे पहले ये स्टार्ट करोगे कि भाई डिसीजन मेकिंग जो है, मेन जो टारगेट है वो है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, मेन जो टारगेट है वो है हमारा maximisation of return, optimal mix, जो फंड का है वो एलोकेशन ऑप्टिमम करना है, ये हमारा है। और ये कैसे किया जाएगा, बोले मेन एसेंशियल क्या है, बोले स्ट्रेटजी बनाया जाएगा और फाइनेंशियल रिसोर्सेज कहाँ से अरेंज होगा ये देखना पड़ेगा, और उसके लिए हमारे पास राइट मैनेजमेंट टीम होना चाहिए। इंट्रोडक्शन चार लाइन में लिखोगे तो चलेगा। फिर क्या लिखोगे, बोले फंक्शन। फंक्शन पूछ सकता है कि भाई क्या होगा आखिर, फंक्शन क्या होगा। फंक्शन लॉन्ग टर्म हो सकते हैं, शॉर्ट टर्म हो सकते हैं, पर यहाँ फंक्शन की बात समझना। हमें डिसीजन मेकिंग लेना है जी, तो उसके लिए कौन-कौन से फंक्शन है, डिसीजन मेकिंग लेना, इन्वेस्टमेंट करना, इन्वेस्टमेंट ही, मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो सबसे पहला काम है कि आप सर्च करो कि सर्च, सर्च कीजिए बेस्ट कौन सा हो सकता है। सर्च कर लिया, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्रपोजल मिल गए, तो बोले अब उसके बाद आप सेलेक्ट कीजिए, ठीक है जी, सेलेक्ट भी कर लिया, सर्च किया, उसमें से जो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था हमने सेलेक्ट कर लिया। और बोले जो आपके फंड पास फंड है उसको एलोकेट करना पड़ेगा। बोले जो ऑप्टिमम मिक्स कीजिए, जो भी आप इन्वेस्टमेंट एक जगह नहीं करो, एक से ज़्यादा जगह कर रहे हो तो उसका ऑप्टिमम मिक्स कीजिए। ठीक है जी। इसके बाद बोले इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को आप इस्टेब्लिश कीजिए और जो भी है फिर उसका एनालिसिस कीजिए। It means ये फंक्शन उन्होंने बताया, मुझे समझ में नहीं आता। अच्छा सर टोटल थ्योरी ये वाकई थोड़ा सा मुश्किल लिखना। यस, पहला काम क्या, फंक्शंस क्या होगा, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग का, फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग का सर्च करो, फिर सेलेक्ट करो बेस्ट, फिर ऑप्टिमम मिक्स करो, और फिर क्या करो, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को एस्टैब्लिश करो, और फिर जो भी किया है उसका एनालिसिस कर लो एक बार। एग्जाम में ये क्वेश्चन आया और ये इंपॉर्टेंट है, key decision of financial strategy, key decision of financial, कहाँ कहाँ फाइनेंशियल SFM में, सीधी सी बात है यार, फाइनेंशियल स्ट्रेटजी वगैरह मैं क्यों बोल रहा हूँ, SFM में हमारा हमको जो डिसीजन मेकिंग करना है वो जो डिसीजन मेकिंग है वो कितने एरिया में किया जाता, की डिसीजन क्या है। तो की डिसीजन क्या, सुनना ध्यान से। पहला, पहले तीन डिसीजन होते हैं। एक तो हमें क्या करना, पैसों का अरेंजमेंट करना है, ठीक, और उसको इन्वेस्टमेंट करना है। अरेंजमेंट किया, उसको इन्वेस्टमेंट किया, उससे जो कमाया उससे डिविडेंड बांट दिया, बस मेन चीज है। हमें क्या क्या डिसाइड, डिसीजन में कहाँ प्रॉब्लम, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से किया जाए, ये एक समस्या। जहाँ से सस्ता मिले वहाँ से अरेंजमेंट करो। तो बस पहला तो डिसीजन मेकिंग में की डिसीजन होगा कि पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करें। दूसरा जो डिसीजन होगा वो क्या, पैसों का इन्वेस्टमेंट कहाँ किया जाए, कैपिटल वेस्टिंग वगैरह पड़ा, अब पैसों का इन्वेस्टमेंट भी कर लिया। तीसरा जो डिसीजन होगा कि पैसा कमा तो लिया शेयर होल्डर के लिए, तो शेयर होल्डर को डिविडेंड कितना दिया जाए, ये तीन डिसीजन होते हैं देखा जाए तो। वही बात लिखा इन्होंने, फर्स्ट लिखा financing decision, mix of debt and equity. It means financing decision में दो टाइप के डिसीजन लिखना पड़ेगा आपको। पहला, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करना है, एक चैप्टर पढ़ा होगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करना है और कैपिटल स्ट्रक्चर क्या रखना है। It means यहाँ हमें कैपिटल स्ट्रक्चर की भी बात करनी पड़ेगी कि डेट कितना रखे और इक्विटी कितना रखे, ठीक है। This is financing decision. अब पैसों का अरेंजमेंट हो गया, हमने डेट इक्विटी मिक्स भी कर लिया, ऑप्टिमम मिक्स जो भी होता होगा, ठीक है, टू इस टू वन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना है कि फंड का यूटिलाइजेशन कहाँ किया जाए, कैपिटल बजटिंग वगैरह से डिसाइड करेंगे कि यूटिलाइजेशन कहाँ होगा। एक बार यूटिलाइजेशन हो गया, पैसा कमाया, तो डिविडेंड कितना देना है, ये एक डिसीजन होगा।
और जब आपने ये भी हो गया तो अब इन तीनों का मिलाकर एग्रीगेट करके इनका हम एनालिसिस करेंगे, जिसको बोलते हैं portfolio decision. Aggregate performance check करेंगे। It means की डिसीजन एग्जाम में आया हुआ है जी, की डिसीजन कितने टाइप के होते हैं, कितने टाइप के हो गए। एक तो हो गया फाइनेंसिंग डिसीजन, दूसरा इन्वेस्टिंग डिसीजन, तीसरा डिविडेंड डिसीजन और चौथा पोर्टफोलियो। ठीक है, तो ये टॉपिक में कुछ तो नहीं था। Strategic financial decision making framework में इंट्रोडक्शन, फंक्शंस और की डिसीजन। तो की डिसीजन वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ, इसे याद करके जाओगे। Strategy at different hierarchy level, ठीक है, जो आप स्ट्रेटजी बनाते हो वो किस लेवल पर बनाते हो, मतलब, मतलब भाई किसी भी कंपनी में अलग-अलग लेवल पर स्ट्रेटजी बनाई जाती है। जो बड़े लोग होते हैं वो कॉर्पोरेट लेवल पर स्ट्रेटजी बनाते हैं, बड़े लोग का मतलब डायरेक्टर्स वगैरह। कुछ लोग उसके बाद बिजनेस यूनिट लेवल पर स्ट्रेटजी बनाई जाएगी, वहां के लिए अलग स्ट्रेटजी होगी, और फिर फंक्शन लेवल पर अलग स्ट्रेटजी होगी। It means hierarchy level में तीन उन्होंने, एक कॉर्पोरेट लेवल बोला, एक बिजनेस यूनिट लेवल बोला और एक फंक्शन लेवल यूनिट बोला। याद करना पड़ेगा strategy at different hierarchy level. ठीक है सर, कॉर्पोरेट लेवल पर स्ट्रेटजी, कॉर्पोरेट लेवल पे स्ट्रेटजी क्या बनाएंगे? यही बनाएंगे कि यार हमको किसी कंपनी को एक्वायर करना है या कुछ नया बिजनेस स्टार्ट करना है, तो उसके लिए क्या स्ट्रेटजी बनाया जाए। It means selection of business की स्ट्रेटजी रहे, कौन सा बिजनेस सेलेक्ट किया जाए, कौन सा बिजनेस सेलेक्ट किया। This is corporate level strategy. Business भाई कौन सा बिजनेस सेलेक्ट करें, मेन तो मुद्दे की बात वही है, बड़े लेवल का। और जब भी ये सोचोगे कि कौन सा बिजनेस स्टार्ट किया जाए, एक नया बिजनेस जो चल रहा है वो चल रहा है, इसके अलावा कुछ नया बिजनेस स्टार्ट करना है, तो बोले इसके लिए आप खुद तीन, तीन बेसिक क्वेश्चन होंगे। आप जब भी सिलेक्शन करोगे, जब भी स्ट्रेटेजी, तीन क्वेश्चन अपने आप से कर लेना। बोले कौन कौन से, जो बिजनेस आपने सेलेक्ट किया है क्या वो आपके लिए सुटेबल है, यहाँ सस्टेनेबल होना चाहिए था, सुटेबल है, ठीक है। सोचो जो बिजनेस आपने स्टार्ट किया वो आपके लिए सुटेबल है, पहले ये चेक करो। और सुटेबल है तो क्या वो फिजिबल है, मतलब क्या उसके लिए आपके पास पैसों का अरेंजमेंट किया जा सकता है। बहुत सारे ऐसे बिजनेस है, मैं अभी यहाँ पढ़ा रहा हूँ तो हो सकता है मेरे लिए बहुत सारे ऐसे भी बिजनेस हो सकता है जो मेरे लिए सुटेबल नहीं है, मना करो। पर अगर ऐसा लग रहा है कि चलो यार हर जगह सेंटर खोलकर क्लासेस चलाई, वो मेरे लिए सुटेबल है, तो चेक करो क्या आपके लिए सुटेबल है। यस, मेरे लिए सुटेबल है। क्या आपके लिए फिजिबल है? फिजिबल का मतलब क्या उसके लिए आपके पास पैसा है, रिसोर्सेस है।
अगर मुझे आईपीएल टीम खरीदना सवाल ही पैदा ना, तो वो मेरे लिए सुटेबल भी नहीं है, अगर सुटेबल है भी तो वो मेरे लिए फिजिबल नहीं, पैसा नहीं है उतना, ठीक है सर। और तीसरा, क्या वो स्टेक होल्डर्स के लिए एक्सेप्टेबल है? स्टेक होल्डर्स के, क्या वो मेरे बच्चों को पसंद आता है जो आप सोच रहे हैं कि सेंटर सेंटर ओपन करके क्लासेस, हो सकता है कि उनका कहना नहीं सर पेनड्राइव चलने दो यार, दिन में टाइम ही नहीं मिलता, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। It means मैं बस ये बोल रहा हूँ कि जब भी आप डिसाइड करोगे कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी, आपको अपने आप से तीन क्वेश्चन पूछना है। पहले सिलेक्शन करना है बिजनेस का, तो जो बिजनेस सेलेक्ट करोगे क्या वो सुटेबल है, अगर सुटेबल है तो क्या वो फिजिबल है, पैसा है, अगर फिजिबल है तो क्या स्टेक होल्डर द्वारा वो एक्सेप्टेबल है, अगर है तो फिर स्टार्ट करो। तो ये तीन चीजें ये आपको लिखना पड़ेगा साहब, ये शब्द लिखना पड़ेगा आईसी हमारे मॉड्यूल का लैंग्वेज, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी। दूसरा कौन सा होगा, business unit level strategy. Sir इसमें क्या होता है business unit level strategy? Business unit level strategy में बहुत बड़ी कंपनी है और उस कंपनी में भाई अलग-अलग बिजनेस हो रहा है ना यार, तो मैं उनका ये कहना है कि भाई आप बहुत पूरा पूरा कंपनी का एक साथ मत सोचो, आप अपने बिजनेस पे फोकस करो। आपका बिजनेस क्या, बुक्स में, जैसे मेरी अपनी जो मेरी क्लासेस चलती पेन ड्राइव भी है, ये बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रोडक्ट है। मेरा जो और एक बिजनेस है वो है मेरा बुक्स, बुक्स का भी काम होता है, बुक्स बेची जाती है। तो सवाल है जो बुक्स बेचने वाला जो लोग है वो बस बुक्स पर फोकस करे, वो आगे और, और किसकी एसएफएम की बुक्स बिक रही है उससे कंपटीशन करे, वो अपने लेवल पे काम करे, अपने प्रॉफिट सेंटर पे काम करे बस। हाँ, हालांकि ये हेल्प करेगा कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी में, पर बोले आप बस अपने बिजनेस पर फोकस करोगे। This is business unit level strategy. तो इंडिपेंडेंटली काम करना आपको और कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन करना ऑपरेटिंग यूनिट्स का, ठीक है। बिजनेस कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी, ये तीन पॉइंट लिखना पड़ेगा आपको। और अभी क्या पढ़ा है इस business level strategy. And the last functional level strategy. Function ना जाने कितने फंक्शंस है आपकी कंपनी में। एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट होगा, ऑपरेटिंग डिवीजन होगा, मैन्युफैक्चरिंग होगा, मार्केटिंग होगा, फाइनेंस होगा, ये सब फंक्शंस हैं और ये अपने अपने हिसाब से स्ट्रेटजी बनाते हैं। हालांकि ये हेल्प, इससे हेल्प होगी किसको, बिजनेस यूनिट लेवल को। ये इनपुट है किसके लिए, बिजनेस लेवल यूनिट के लिए। और ये मेन एक्टिविटी है बोल रहा, फाइनेंस तो मेन एक्टिविटी है ही है। तो साहब सर ये तो बिल्कुल टेक्निकल थ्योरी नहीं है। हाँ जी, आपको लिखना पड़ेगा अपने मन से बहुत सारी चीज़ें। तो स्ट्रैटेजी कितने टाइप की होगी, हायरार्की लेवल कितना हो गया, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रैटेजी, दूसरा क्या हो गया बिजनेस लेवल स्ट्रैटेजी, और तीसरा क्या लिखना है आपको, फंक्शंस लेवल स्ट्रैटेजी। ठीक, तो दो पॉइंट हो गए। पहला एसएफएम क्या है, इसके की डिसीजन क्या है, ये की डिसीजन याद करना पड़ेगा। स्ट्रैटेजी अलग अलग लेवल पे कितना होता है, कॉर्पोरेट लेवल, बिजनेस लेवल और फंक्शंस लेवल।
एक थ्योरी आ सकता है कि भाई फाइनेंशियल प्लानिंग क्या है, फाइनेंशियल प्लानिंग पैसा, पैसों का प्लानिंग क्या है, पैसा फाइनेंशियल। तो सबसे पहले यही बताऊं कि भैया फाइनेंस के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। This is backbone of business planning. और टारगेट क्या है फाइनेंस का, कि जो रिसोर्स है उसका मैक्सिमम यूज किया जाए, मैक्सिमम, ठीक है। फाइनेंशियल प्लानिंग के विषय में ये बताना कि भाई फाइनेंशियल प्लानिंग हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, पैसों, पैसों का किस तरह से प्लानिंग करना है और उसको मैक्सिमम यूज कैसे करना है। अब उसके लिए उसने कहा कि तीन कंपोनेंट्स होते हैं। पहला बोले क्या है कंपोनेंट्स, तो बोले जब भी आप फाइनेंशियल प्लानिंग कीजिए सबसे पहले आपका फाइनेंशियल गोल सेट होना चाहिए। सर फाइनेंशियल गोल का मतलब कि यार मुझे किसी कंपनी को एक्वायर करके ग्रोथ हासिल करना या फिर मुझे बहुत सारा प्रॉफिट कमाना, ये मेरा हो गया फाइनेंशियल गोल। फाइनेंशियल गोल मतलब खूब प्रॉफिट कमाना है मुझे, ग्रोथ रेट 20% करना, ये गोल कुछ भी हो सकता है। अब इस गोल के लिए हम किसके सहारे की जरूरत है, टूल्स। अब एक प्रॉफिट कमाना तो क्या करे, दूसरी कंपनी को एक्वायर करो, एक्वायर के भी टूल्स हो सकते हैं कि एक्वायर किस तरह से किया जाए, ये हो गया फाइनेंशियल टूल। और ठीक है, ये भी फाइनल हो गया कि एक्वायर इस तरह से करेंगे, तो भाई उसके लिए पैसा कहाँ से आएगा। इट मीन्स फाइनेंस में तीन, ये कुछ इसमें कुछ एग्जाम्पल मत लिखना, कुछ नहीं लिखा है अंदर, बस ये तीन लिखा है। फाइनेंशियल प्लानिंग का कंपोनेंट क्या क्या हो सकता है, एक तो गोल, उस गोल को अचीव करने के लिए टूल, और उसके लिए रिसोर्सेस क्या है, और आउटकम क्या है फाइनेंशियल प्लानिंग का आउटकम। तो सबसे पहले आउटकम क्या है भाई, हमारा ऑब्जेक्टिव जो है, ऑब्जेक्टिव वो फुलफिल हो रहा है कि नहीं, और ऑब्जेक्टिव ऐसा नहीं कि एक बार में, आपको हर बार चेक करना पड़ेगा ऑब्जेक्टिव, और उसके लिए हमें क्या डिसीजन मेकिंग लेना पड़ेगा, और जो ऑब्जेक्टिव अचीव हो रहा है कि नहीं उसके लिए आप रेशियो के थ्रू मेजरमेंट कर सकते हो। तो ये सर ये वाला थ्योरी, ये बिल्कुल ही थ्योरी है, इसमें कोई पॉइंट्स वॉइंट्स भी नहीं है, तो ये तो भाई आपको पैराग्राफ पढ़ना ही पड़ेगा अपनी बुक से। फाइनली तीन थ्योरी हुई। पहला क्या हो गया, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल डिसीजन क्या होता है ये समझाओ, तो पहला इंट्रोडक्शन लिखोगे और की डिसीजन लिखोगे, ये इंपॉर्टेंट। दूसरा डिफरेंट हायरार्की लेवल पे corporate level strategy, business level strategy और फंक्शंस लेवल स्ट्रेटजी। और तीसरा फाइनेंशियल प्लानिंग क्या होता है, तो फाइनेंशियल प्लानिंग में क्या होता है इसके लिए आपको ये, ये वर्ड्स लिखने यूज करने पड़ेंगे, ये वाला वर्ड, ठीक है। बाकी तो आप लिख सकते हो अंदर की बात। एग्जाम में क्या आ सकता है यहाँ से, एक तो ये आया हुआ और ये आ सकता है डिफरेंट फाइनेंशियल प्लानिंग पे शायद ही क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए जी आगे।
अब दो चीज है, दो चीज में यहां से क्वेश्चन आ सकता है कि कितने फेस होते हैं financial plan policy and strategic financial management, strategic management के। सुनना ध्यान से, इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आ सकता है। सर फेज मतलब इंटरफेस मतलब वही तीन चीजें लिखना पड़ेगा। सबसे पहले क्या करोगे, अब आप तैयार हो चुके हो फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए, financial policy and strategic management करना, उसके लिए तैयार हो चुके हो। तो सबसे पहले काम क्या होगा? सबसे पहले होगा पैसों का अरेंजमेंट करना। ठीक, अब पैसों का अरेंजमेंट कैसे कर सकते हैं सर? हम इक्विटी शेयर्स इश्यू कर सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर सकते हैं, बच्चों वाला काम है सर। डेट से भी पैसे ले सकते हैं सर, बैंक से भी पैसे ले सकते हैं, बैंक में हम शॉर्ट टर्म के लिए भी ले सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए भी, सब कहानी लिखी हुई है इसमें। It mean सबसे पहले कि भाई ये बताओ, सबसे पहले सुनो, जब भी ये बोलेगा इंटरफेस बताइए फाइनेंशियल पॉलिसी का, तो पहले तो उन्होंने कहानी लिख रखा कि भाई पैसा ही सब कुछ है, शुरू में भी पैसा लास्ट में भी पैसा है। पर हमारे लिए स्ट्रेटेजिक प्लान क्या होगा? तो उन्होंने कहा सबसे पहला काम है कि आप पैसों का अरेंजमेंट करोगे। तो पैसों का अरेंजमेंट, जनरेशन ऑफ फंड, और पैसों का अरेंजमेंट कहां से होगा, वो उन्होंने कहानी लिख रखी है इस तरह से, कर सकते हो, इसमें कुछ नहीं। अब पैसों का अरेंजमेंट हो गया तो उसको क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट कैसे करोगे? और इन्वेस्टमेंट में बोले, इन्वेस्टमेंट में चाहो तो आप नया प्रोडक्ट स्टार्ट कर रहे हो तो उसमें इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना पड़ेगा आपको कैपिटल बजटिंग का, या नया प्रोजेक्ट नहीं पर आप लेवल ऑफ ऑपरेशन को इंक्रीज कर रहे हो, इस टाइप का भी डिसीजन हो सकता है। ठीक है, और तीसरा क्या हो सकता है, बोले आप जो कॉस्ट आपको लग रहा है उसको रिडक्शन करने के लिए कोई डिसीजन ले सकते हो। बोले तीन टाइप के डिसीजन उसने उसने लिखा है भाई, ठीक है, आईसीएआई के मटेरियल में लिखा, वैसे ही करना पड़ेगा। पहला आपका क्या पढ़ा है, interface of financial policy. Interface में पहला क्या होगा, sources of finance and capital structure. Capital structure के विषय में भाई डेट कितना रखना है, इक्विटी कितना रखना है, ये बताया। तो पहला क्या बताया उसने, sources of finance. Sources of finance, पैसा कहाँ से आएगा और किस रूप में आएगा, डेट कितना रहेगा, इक्विटी कितना रहेगा। और ये सब उन्होंने बताया कि आप ऑनर कैपिटल, बोरो कैपिटल को यूज कर सकते हो, यहाँ से यूज करते हो, ये पढ़ लोगे आप। दूसरा डिसीजन होगा इन्वेस्टमेंट डिसीजन, फंड एलोकेशन। आप नए नया प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सकते हो, आप जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है उसमें इंक्रीज कर सकते हो, आप कॉस्ट रिडक्शन वाला का भी काम। और तीसरा क्या है, डिविडेंड पॉलिसी। इंटरफेस में तीन interface, finance, source of finance, second investment decision, third dividend dividend decision. Dividend decision क्या होता है कि भाई अर्निंग आप कितना डिस्ट्रीब्यूट करने वाले, अर्निंग कितना, जितना कमा रहे हैं उसमें से कितना डिविडेंड देना है, दैट्स it. और डिविडेंड देने की बोले पॉलिसी बहुत सारी, एक होता है स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी। हालांकि डिविडेंड पॉलिसी चैप्टर आपने कहां पढ़ा हुआ, सीए इंटर में।
याद दिला देता हूँ, एक होता है स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी कि भाई जितना कमाएँगे हम एक फिक्स दो रुपए पर शेयर डिविडेंड देंगे, चाहे दुनिया इधर से इधर रहे हम दो रुपए देंगे, इस साल भी दो रुपए अगले साल भी दो रुपए। This is stable dividend. Share holder को टेंशन नहीं खत्म कि हर साल हमको दो रुपया मिलना पर शेयर, एक एग्जाम्पल के लिए बोलो, दिस इज स्टेबल। पर ये पॉलिसी अच्छी नहीं होती है क्योंकि इसमें इनकम ज़्यादा भी होगा तो दो ही रुपये मिलना, ग्रोथ का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरा constant percentage, sir constant percentage का मतलब जितना कमाया उसका सिक्सटी परसेंट डिविडेंड, ये भी अच्छा नहीं है। कभी ज़्यादा कमाए तो ज़्यादा मिलेगा, कम कमाए तो कम, तो शेयर होल्डर को पता ही लगेगा भैया मिलेगा कि नहीं मिलेगा डिविडेंड, ये भी होता कांस्टेंट परसेंटेज। हालाँकि डिविडेंड पॉलिसी बहुत सारी है पर ये तीन ही लिखा हुआ। और तीसरा होता है कि दो रुपए तो देंगे ही देंगे, प्लस जो हम कमाएँगे उसका कुछ परसेंटेज भी देंगे, ये भी होता है। तो तीन तरह की पॉलिसी बताया है डिविडेंड पॉलिसी में, stable dividend policy, constant percentage और मिनिमम डिविडेंड। और फिर हमें इसमें यह भी देखना होगा कि हमें डिविडेंड कैश में देना है कि हम बोनस शेयर इश्यू कर दें, ये भी एक स्टॉक डिविडेंड। तो एग्जाम में आ गया अगर इंटरफेस बताइए फाइनेंशियल पॉलिसी का, तो तीन इंटरफेस है, सोर्सेस ऑफ फाइनेंस, पैसा कहाँ से आएगा, इन्वेस्टमेंट कहाँ होगा, और इन्वेस्टमेंट करके जो कमाया उसका डिविडेंड किस तरह से दिया जाएगा, ठीक है। एंड लास्ट बैलेंसिंग, बैलेंस कीजिए फाइनेंशियल गोल और सस्टेनेबल ग्रोथ। ग्रोथ क्या होता है और गोल क्या होता है? सर गोल तो एक ही, खूब पैसा कमाना है, ठीक, तो ग्रोथ होना चाहिए। अब ग्रोथ ऐसी भी एबनॉर्मल नेचर की ग्रोथ, ग्रोथ रेट होता है, एबनॉर्मल, कि शुरू में ऐसा चार पांच सालों तक खूब ग्रोथ हो रहा, बहुत ग्रोथ, दस दस बीस बीस परसेंट तीस परसेंट का ग्रोथ, और बाद में ग्रोथ खत्म, ऐसा भी है। बोले ग्रोथ ऐसी नहीं चलेगी, ग्रोथ ऐसा होना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए, सस्टेनेबल ग्रोथ होना चाहिए। अगर आपका ऐसा भी है कि फाइनेंशियल गोल जो है, फाइनेंशियल गोल खूब पैसा कमाना है, तो वो हमेशा के लिए नहीं हो सकता ना, बात समझना। इनका ये कहना है, इस टॉपिक में क्या था, इस टॉपिक में यह है कि जैसे बोले फ्यूल है, फ्यूल बिजनेस, तो फ्यूल तो यार बहुत कम मात्रा में हमारे लिमिटेड है। अब आप चाहो तो आप गोल अचीव कर लो, उन फ्यूल का जबरदस्त यूज कीजिए, लेकिन वो कब तक करोगे? ग्रोथ है अब भी है दो चार सालों में, पर वो सस्टेनेबल नहीं है। तो बोले इन दोनों को बैलेंस कीजिए भाई, इन दोनों को बैलेंस कीजिए। जो ग्रोथ होना चाहिए वो शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए। इस तरह से इन दोनों को मैनेज कीजिए, इन दोनों को बैलेंस कीजिए, ये बात उन्होंने किया है इस टॉपिक। तो ग्रोथ जो है, ग्रोथ ऑब्जेक्टिव जो है वो क्या होना चाहिए, कंसिस्टेंट होना चाहिए। एग्जाम्पल दे देना फ्यूल इंडस्ट्री का, सर इसके लिए और डिटेल में समझाइए, वो पढ़ लेना फ्यूल इंडस्ट्री में क्या लिखा हुआ है। सस्टेनेबल ग्रोथ इंपॉर्टेंट है किसके लिए, लॉन्ग टर्म के लिए। और बोले ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियल सस्टेनेबल होना है।
सस्टेनेबल होना है तो बोले किन चीज़ों का ध्यान, ऑर्गेनाइजेशन है उनको फाइनेंशियल सस्टेनेबल होना, आगे तक कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो बोले भाई एक से ज़्यादा आपका सोर्स ऑफ इनकम चाहिए, आप रेगुलर बेसिस पे प्लानिंग कीजिए, आपका फाइनेंशियल सिस्टम एडिक्वेट होना चाहिए, पब्लिक इमेज होना चाहिए, फाइनेंशियल आउट इंडिपेंडेंसी होनी चाहिए, ये बहुत सारी बातें लिखा। मायने नहीं रखती ये सब चीज़ें, कहानी किससे है आपके लिए मैंने ऑब्जेक्टिव बताया कि इस थ्योरी का मालूम है, दो पेज का थ्योरी लिखा, पैराग्राफ में पॉइंट में लिखा ही नहीं है, तो अच्छे से बना। ग्रोथ रेट का फॉर्मूला तो आप लिख सकते हैं, ग्रोथ रेट का formula B into R, R और ये है बी। और ग्रोथ रेट जब आप निकालते हैं तो मैंने एजम्पशन आपको रेगुलर क्लास में लिखा रखा है कि इसमें हम हमेशा एज्यूम करते हैं ग्रोथ रेट में कि हम बाहर से पैसा नहीं उठाएंगे, जो भी रिटर्न अर्निंग है उसी का यूज करेंगे, फाइनेंस करेंगे। तो कैपिटल स्ट्रक्चर मेंटेन रहेगा, बाहर से आप पैसों का अरेंजमेंट नहीं करोगे, जो इंटरनली जनरेटेड फंड है उसी को यूज करेंगे। डिविडेंड पे आउट रेशियो भी सेम रहेगा और increase sales as market condition allow. तो इससे क्वेश्चन यहाँ से भी चांसेस कम है कि ग्रोथ रेट क्या होता है। अगर पूछिएगा ग्रोथ रेट क्या है तो हम कहाँ से कर लेंगे कवर इसको, वैसे भी हम लोग सिक्योरिटी वैल्यूएशन से कवर हो जाए। इस चैप्टर में सर काम की बातें क्या है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, बाकी चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है ही, तो इस क्वेश्चन में आ सकते हैं ये वाला एरिया इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट हायरार्की लेवल, क्योंकि इसमें याद करना पड़ेगा corporate level strategy, business level strategy, function level strategy. Interface पूछ सकता है, वो इंटरफेस आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। आ, ऐसा लग रहा होगा कि सर ने बिल्कुल स्पीड से पढ़ाया, हाँ जी ये चैप्टर तो स्पीड से पढ़ाने वाला था ही। अच्छा, फिर से रिवीजन क्लास और रेगुलर क्लास में ज़मीन आसमान का अंतर है। जो चैप्टर मैं चार घंटे में पढ़ाऊंगा रेगुलर में, उसको मैंने बीस मिनट में ख़त्म कर दिया, ट्वेंटी थर्टी मिनट्स में ख़त्म कर दिया। जो चार चैप्टर है शायद दो घंटा लगा होगा, अप्रॉक्स दो घंटा लगा होगा मुझे, वही चार चैप्टर को पढ़ने में दस से पंद्रह घंटे लगते हैं। तो प्लीज़ आप मुझसे रिवीजन लेक्चर को देखकर गैसिंग मत कीजिएगा कि यार मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ, मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो समझ में नहीं आई होगा ना भाई, क्या बहुत सारी चीज़ें मुझे ऐसी लगती है यूजलेस है, समझाने का फ़ायदा नहीं, ठीक है, या फिर पहले से आता है तो मैं वही सिखा रहा हूँ आपको। दैट्स. एक और चैप्टर है जिसका नाम है सिक्योरिटी एनालिसिस, जिसमें टेक्निकल एनालिसिस की बात करूंगा, लेकिन उससे आज तक कोई क्वेश्चन आया नहीं है, इसलिए मैंने उसको इसमें कवर नहीं किया। हाँ, एक दो दिन में, मैं कोई कमिटमेंट नहीं कर रहा हूँ, कमिटमेंट करता हूँ तो बच्चे परेशान करते, एक दो दिन में मैं वो टेक्निकल एनालिसिस का थ्योरी डिटेल में डालूंगा, डिटेल में, रिवीजन नहीं रहेगा, वो डिटेल में रहेगा, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ाऊँ तभी मुझे भी मजा आता है।
और एक काम आपके लिए कर रहा हूं कि डिस्क्रिप्शन में जब जाओगे तो मैं आपको इस नोट्स के साथ साथ जब से न्यू सिलेबस स्टार्ट हुआ और थ्योरी वाला क्वेश्चन जितने भी आए हैं सबको मैंने एक साथ कर लिया और उसके आंसर भी साथ साथ लिख दिया है, तो वो मैं प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि एक बार देखने का। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कहाँ से उठाया, सजेस्टेड से। जितने भी थ्योरी वाले क्वेश्चन है, ऐसा था ना ए बी सी, वो सी वाला क्वेश्चन उठा लिया हूँ मैंने और उसका आंसर, वो सारे के सारे थ्योरी वाले क्वेश्चन इसके बाद आपको मिल जाएगा, मतलब डिस्क्रिप्शन में वो आपको मिलेंगे मिलेंगे, उससे आइडिया हो जाएगा कि यार क्वेश्चन कैसे आते हैं आखिर। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। शायद वो आज तो वो भी रिलीज हुआ होगा एमटीपी, तो उसके भी क्वेश्चन देख लेते हैं, शायद कुछ नया हो, देखना पड़ेगा। बाकी टेक्निकल एनालिसिस में लेकर आऊँगा, जल्दी ही आऊँगा, डेट नहीं बता सकता। Thank you so much, bye bye. याद कर लेना भाई, चार चार नंबर अगर चार तीन चार चार भी क्वेश्चन आ गए तो सिक्सटीन मार्क्स होता है, बहुत मायने रखता है सिक्सटीन मार्क्स। सर बाकी चैप्टर्स का थ्योरी कैसे करना, डेरिवेटिव फॉरेक्स मत करो भाई, कोई ज़रूरत ही नहीं है, मेरी बात समझो। अगर आएगा तो वो मैंने लिखवा रखा ना, मैंने बहुत कुछ लिखवा रखा आपकी कॉपी में, बस उतना कर लेना सफिशिएंट है, एक्स्ट्रा मत करना कुछ भी। नहीं आएगा और सर उसमें से नहीं आया तो फिर पता नहीं कहाँ से आएगा, इसलिए प्लीज़ कुछ एक्स्ट्रा मत करना।